कि अ हालो जी कैसो सारे इस इद लbubberg वेल्कर कि यैनल कोड help यह है आला लेक्षर नमबर 22 हम बात करने वाले के बाड़े में स्रीमिस के बारेew करने वाले हैं बहुत करने बहुत सारे questions हो सकता है एक एक वीडियो कलो तो बने रहे हमारे साथ कीचता है है इसका नाम हमने बिल लिया A, तो care A के अंदर में Z डाल दिया, तो इस प्रकार हमने बोला कि यह एक character है, तो हमने एक variable बनाया इसका नाम है A, जो के character type का है, और इसके तरह में value डाली है Z, तो क्या होगा इस case के अंदर, इस case के अंदर आपको क्या हुआ होगा, कुछ भी नहीं ऐसा कुछ-कुछ आपका हुआ होगा, बहुत बढ़िया, पर इसमें एक limitation आपके पाच थी कि आपका जो भी आप character है रिगल बनाते हैं, उसमें single character ही डाल पाएंगे, single character ही नाम डाल पाएंगे, बट मैंने बोला कि यह मुझे तो bumper store करना है, मैं चाहता हूँ कि मैं ऐसे variable ब मजमार है, character type का array होगा, बड़ी strings क्या होता है, बहुत बढ़िया doubt आपका यह, इसको clear करते हैं, मैंने बोला है strings कुछ भी नहीं है, string बहुत असान चीज़ है, मैंने बोला strings जो होती है, अगर मैं C++ की बात करूँ, strings कुछ भी नहीं होती, one dimensional character type array इसको भी बोल देते हैं, one dimensional इसको ही बोलते हैं, in depth जाओगे, implementation देखोगे, यही मिलने वाला है, तो कुछ नहीं, आप one dimensional character arrays को ही क्या मालोंगे, इसको string मालोंगे, इसको string बोलते हैं, बहुत बढ़िया, क्या बोलते हैं, यह समझाओ एक बार, मैंने बोला one dimensional character arrays तो, इसका मतलब है, आपका जो array को stripe का ह इसमें कुछ-Kछ values पढ़ी होंगी, यह वन dimensional दिख रहा है, आपको साफ साफ है न, इसमें कुछ value पढ़ी है, A B C D E F, इसको माने बोलते हैं, भाई है string है, इसको माने मैं बोलते हैं, इसको मैं बोलते हैं यह बाई character कहा रहे हैं, ठीक है, तो आपको यह समाझ में आ गई, अब भी थोड़ा overview उपर से देशी देशी समझाए कि अच्छा ऐसा से कुछ-कुछ होता है in-depth string क्या होती है, exact definition क्या होती है और फरक क्या है वो सब पढ़ने वाले हैं अभी आएंगे, शुरू कर रहा है तो आपको थड़ बहुत समझा कि string क्या होता है C++ के अंदर एंडे मैंशन क्या रही का string बोल रहा है बहुत बढ़िया, चालो यूज के समझ मैं कि हमें need क्यों पढ़ रही है character arrays की और strings की need क्यों पढ़ रही है क्योंकि भाई साहब क्योंकि हमारे जो simple character type के variable होता था वो सिर्फ single character store कर रहा है और अगर मैं चाहूं, मैं चाहता हूं कि मुझे multiple character store करने है तो मुझे भाई या character arrays का यूज करना पढ़ेगा या string का यूज करना पढ़ेगा बहुत बढ़िया, शालो एक बार समझ के देखते हैं कि हुआ कैसे इस लेवल का है कि आप जो project develop करने वाले हैं उनके अंदर वो internship level के projects है, यहां पर चीज़े practically आप करने वाले हो हर program के end में आपको इतनी project होंगे कि आपका resume बहुत तकड़ा हो जाएगा इतना ही नहीं, यहां पर एक fellowship program भी है जिसमें आपको placement की guarantee दी जाती है कि एक product based company में आपकी placement करवा दी जाएगी जितनी program है, सारे सारे one week free trial के साथ आते हैं और a short scholarship भी मिलेंगी तो एक link आपके आप शोर आओगा description के अंदर वहां पर जाकर आप maximum discount जो अब लेबल है वो अवेल कर सकते हैं एक coupon code यहां पर आपको दिकर आओगा इसको use करके आप maximum discount फिट से ले सकते हैं और यह हर program पे apply करता है धन्यवाद 1141 कुछ भी इस प्रकार है और जो आपका AR है एक block है का नाम है AR इसके अंदर जो है इस पहले block का address मालो इसका address अगर 701 है तो इस ARR के अंदर इसका address टोर होता इस प्रकार ठीक है तो ARR को पता वता है बेस address का है उस base address का use करके मैं इस पूरे array को traverse कर सकता था बहुत बढ़िया तो आपको यह संबाज मात चूगे इस इंटेजर array के case में कुछ इस पकार चीज़ें होती थी अब करेक्टर array किस पकार बनाते हैं जैसे यहां पर इंट ARR 10 लिखा है अगर मालो मुझे 10 करेक्टर का array बनाना मैं कैसे बनाऊंगा मैं बुलूँगा यार बहुत सिंपल है बुलूँगा कैर इसको मैं नाम है दिया CH कितने करेक्टर चाहिए अंदर बना लिया तो इस पकार आपने करेक्टर का array बना लिया है तो यह सेम प्रोसेस का आप यूज करने वाले है आपने डर टाइप की चेंज कर दिया और आपन इसमें क्या हुआ होगा समझते हैं सीज को एक बार इसमें क्या हुआ होगा इसमें यह आपका array बन गया जी इसके अंदर कुछ-कुछ values पढ़ी हुए है तेक है मैंने बोला value पढ़ी है A, B, D और यहाँ G माल लो index वही है 0, 1, 2 से लेके जो भी आपका होगा 9 तक क्योंकि 10 क क्या बोल सकता हूं मैं कि भाई एक block है इसको CH signify कर रहा हूं जिसके अंदर क्या पढ़ा है इसके अंदर address पढ़ा हुआ 700 एक माल लो इसको address है 700 पहले block सेम चीज़ है समझ मागी तो इस पकार आपका character के array बनते है input, output, processing, storing, सबको समझने माले आपको थोड़ा बाद समझ मा character array के इस पकार दिखते हैं memory के अंदर और integer array और character array में क्या फार्ख होता है आप समझ चुके हैं बढ़िया अब मैंने बोले यार मैं integer array तो simple था मैं बस एक simple integer होता था उसको ऐसे ले लेता था यार cint और ये कोई value थी इसको मैं input ले लेता था था ना अगर मान लो मुझे ऐस character array बनाया है मैंने बुला character array आपने बनाया इसका नाव रख लिया name और इसका आपने value देधी 20 इस प्रकार तो input क्या से लोगे मैंने इन्पूट लिए इन्पूट लिए आपका नाम है तो बबबर घांदा के store हो गया बबर जाके इस name array में store बोच चुगा होगा बहुत तो आपके array होगा वो इस प्रकार का होगा इस प्रकार तो पहले पे बिया आ गया जब एक इप ब्रट लेते हैं तो automatically क्या होता है automatically जा भी आपका input खतम होता है तो R पर आपका input खतम हो गया तो यहाँ पर क्या हुआ R के अगले वाले memory block के अंदर इन्होंने एक character add कर दिया इसको बोलते है null character क्या बोलते है null character अभी null character क्या जीज़ है भईया मैंने बोला दोस्त आपको ऐसा टर्मिनेटर कैसे जिससे मुझे पता लग जाए पता लगे के कि श्ट्रिंग कहां एंड हो रही है तो इस null character के द्वारा पता लगा पते हैं कि आपकी कहां पर end हो रही है तो अगर मैं इसको कभी print करने जाओंगा तो कितना print होगा यह उतना ही print होगा जहां तक आपको null character है तो मैंशा आर तक ही print होने वाला है तो जब आप c out करोगे तो वो देख लिया गया और यहां null character आ गया तो इसके पहले ब्लॉक में L आ गया होगा दूसरे ब्लॉक में O तीसे ब्लॉक में V चौत्य में E अब मुझे पता लगे मिरे श्रिंग खतम होगी जब मिरे श्रिंग खतम होगी तो यहां मुझे c out करना है मैंने बहुत c out name इस case में क्या होगा इस case में क्या होगा मार्लों हम इसी वाले string को उठा लेते हैं तो यह क्या करेगा character by character print कर रहा होगा L को print कर दे दोस्त O को print कर दे V को print कर दे E को print कर दे नल character आ गया रुक जा बस खता रुक जा खता processing समझ में आई इसने क्या बोला क्या L को print कर दे O को print कर दे V को print कर दे E को print कर दे अरे नल collector आ गया रुक जा input के इसमें भी हुआ था जो आपने love दिया था इस प्रकार तो इसने का बलता L को डाल दे O को डाल दे V को डाल दे E को डाल दे और कुछ नहीं है null collector डाल दे पर रहा सकर तो इस प्रकार आपका input हुआ था तो आपने input और output दोनों कि इस प्रकार के process होते है character arrays के अंदर यह समझ लिया null collector के क्या significance है यह भी समझ लिया मान लोग मैंने क्या किया मैंने एरे बना लिया मैंने बुला A, null character B, null character C, null character अब क्या print होगा इस case के अंदर क्या print होगा समझते है हमने A को print किया तो आपका सिर्फ A ही print होगा इस case के अंदर जैसे ही आप एक null character पकड़ लेंगे आपका compiler देखा कि null character आचागा और रुप जाएगा एक चीज और समझते हैं इस बार इसको करके देखें तो जाद है समझ में आएगा एक बार इसको करने का ट्राई कर लेते हैं तो आपको चीज अच्छे समझ में आएगी तो हमने क्या कि हमने सबसे पहले character type का अरे बना लिए ch हमने बोला name name इसका हमने variable name डाल दिया और बीस की हमने इसमे size डाल दिया हमने बोले इसको scene कर ले दोस्त scene name इससे पहले मैंने एक बार थोड़ा देखने में अच्छे लिए बोल दिया see out enter your name एक है तो इसको एक बार हम scene कर लिया और हम प्रिंट भी रायता हू एक बार your name is मैंने इसको प्रिंट कर दिया बहुत बड़िया मैंने बोला run करो उसमे बोला enter your name मैंने बोला भाई नाम तो मेरा अच्छा साही है मैंने बोला बबर अपना नाम कौन इतना गलत लिखता है मैंने बोला बबर enter मार दिया उसमे बोला your name is bubber इसको थोड़ा हटाते हैं असे फालत में गंदा दिख रहा है एक स्पेस कम कर दो अब दुबार चलाते हैं एक बार मैंने बोला run कर दो enter your name is bubber उसमे बोला your name is bubber बहुत बड़िया तो अब मैंने क्या बोला मैं बोला, ठीक है, मैं पूरा नाम डालकर देखता हूं, मैं बढ़ा, run करो, उसमे बढ़ा, लव बबबर, उसमे बढ़ा, your name is love, अच्छा, उसमे लव तो पिक कर लियो, बबबर पिक नहीं करवाया हूँ, क्यों, इस चीज़ को समझते हैं, मैंने क्या दिया उसको input में, मैं उसका बोला, love बबर, यह love है यह space है और यह बबर है तो एक चीज हमेहाँ पर समझने पड़ेगी यह है love, यह space यह है बबर, तो आपको समझना पड़ेगा जो आपका see in है वो execution को stop कर देता है execution को stop कर देता है, कब? जब भी आप उसको space देंगे, जब भी आप उसको tap देंगे, जब भी आप उसको new line character देंगे, यानि का enter इसको, space को आप तो बता है space कैसे माटते हैं, हाँ समझ गए, आप मैं क्याते हैं, दशाना चाह रहा हूँ खाली है, आपने space बाय से दबादिया tab कैसे बनता है, tab ऐसा होता है character, और new line कैसे होती है, new line ऐसी होती है तो आपको यही समझ माननी सी किया, जब भी यह तीनों में से कोई एक चीज़ आप डाल देंगे, तो आपको scene आप stop कर देगा, कैसे मैं दूबार समझाता हूँ आपको, मानलो मैंने आपे, tab डाला तो space के जगा मैं रिख लाँ, love space के जगाँ, tab डाल दिया tab को पतना, caps lock के उपर वाला, tab माला babber, अभी भी लवी आ रहा अब मैंने दूसर फिर चलाया space और tab उनमें देख लिया, मैं enter मारूँगा love, space नहीं मारना आपको, क्या तरीका है, बताएंगे आपको, टेंशन मत भी लिए क्या हम यतनी चीज़ समझ में आ चुकी है एक चीज़ और करते हैं, चलो मैंने हाँ पर क्या किया clear करता हूं बहले इसको मैंने हाँ पर क्या किया मैंने इसको run किया और मैंने लिखा बबबर बबर आ गया, अगर मान लो मैं इस केस में ऐसा कुछ कर दोँग मैं इस केस में ऐसा कुछ कर दोँग के B, A, B, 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 A, R और एक नल करेक्टर, इस पकार श्टोर होगा पड़ा होगा आपके, मतलब अगर मैं इस पकार श्टोर को पड़ा होगा यह साथ करेक्टर होगे अगर मैं ऐसा करूँ कि यार अपसे तीसरा करेक्टर है यानि छोटे माला भी इसके तक आप नल करेक्टर डाल दे यानि B, A, NULL करेक्टर B, A, R, NULL करेक्टर कायदे से B प्रेक्टर होगा फिर A प्रेक्टर होगी बी और A प्रेक्टर होगा अब देखें क्या होन वाला है गुछ मत कर नेम की second index पे null character डाल देदा दोस्त इतना करते हैं अब इसको print करते हैं हमने बोला कि मेरा नाम क्या है इधर नहीं उतर लिखना है आपका answer क्या गया सिर्फ भी आपको logic समझ में आगया क्या हुआ अच्छे समझाते हैं आपको ताकि clarity मिल जाए आपको आपने क्या किया क्यारे बना लिया इसमें यहां पर बढ़ा हुआ है ऐसे करते हैं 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 आपने कहा बी ए बी बी ए आर और नल करेक्टर इस प्रकार क्या आपका पड़ा हुआ है आपने क्या किया आपने नेम के second index में भी नल इंडेक्टर डाल दिया यहां पर यहां पर डाला मतला अब यहां प्रकार यहां पर कोश्ण नहीं डाला वह अपने प्रक्रेश्च करने निकल रहे हैं आपने इसको प्रिंट कर सकता हूं भी लिख दिया, इसको पर रिख दिया, फिर नल करेक्टर आगया, आपनों रुख जाओ, बस खता, तो आपने बी ए इस पर गार प्रिंट कर दिया था, आपको लोग समझ में आ चुका ठीक है, कि कितने ही मुल्टीपल करेक्टर हो, मेरे तो पहला नल करेक्टर आएगा, वह लेंग फटना करेक्थ कि दिख दूख लिख करेक्टर अब लेंट इनकलती है, यह लाइट यसी नंखा दिए आ पने आपको बहुचा, आपने ने में पूचा करेक्टर हो, आपने मुझे आउंसर में क्या दे दिया, यह चाहरो हूँ बी ए और और एक नल करेक्टर अच्छा तो अगर मुझे पता है कि यह इंडेक्स जो है वो जीरो है और मेरी स्ट्रिंग कहां खता मुझे तो मैं क्या लेंथ निकाल पाँगा बहुत आने मैं 0 से स्टार्ट करता हूं तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 फिर आ अपने एक क्याक्टर पहुंचे अरे हां तो counting नी करने ही रुखजा असान था एक लिएक काणख्ट नाओ int get length अब यहाँ पे आपने क्या दिया अपना character का array pass कर दिया मान लेते हैं इसका नाम है name आपको याद हो कि last time याँ अबने जितनी में array के question की है जब हम array pass किया करते था हम उसको size भी pass करना पड़ता था character array में ऐसा करने कोई भी need नहीं है क्यों अभी बत रिख जाएगा आप नहीं लगा 4 int i is equal to 0 इस जिरो से नहीं start करूँगा कहां तक जाऊँगा जब तक null character नहीं मिलता महां तक जाऊँगा इसका मतलब name of i not equal to null character अच्छा और i को आगे बढ़ा दिया समझ गे तो जब तक null character नहीं मिलता मैं बस आगे बढ़ता जा रहा हूँ मुझे counting store करनी थी variable बना लिया int count is equal to 0 कुछी भी नहीं है आप count को बस बढ़ाते जा रहे हूँ ठीक है बहर आगए count का आपने वापस पेज़ दिया यह आपका length का function तयार है तो इस पर आपने length निकाल लिया इसको में एक बढ़ा दिता हूँ और मैंने बोला यहां पर आके कि यार cout length get length और यहां पर आपका name ठीक है अब मैं इसको चला कर देखता हूँ अब प्लियर कर गे मैंने इसको run किया उसने बोला बढ़ी नाम बताओ मैंने बला बढ़ उसने मारा length 6 इस प्रकार 0th index से चला के और जब तक हमें null character नहीं मिलता हमने अपना length का function तयार कर लिया हमें अब string की length निकाल लिया आचुकी है पहला code हमारा तयार है विल्कुल मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आचुका होगा रिवर्स और string कुछ भी नहीं अगर आपको input में एक string दी हुई है इसकी value है बबबर B A W B A R और आपने बूला कि यार इसका reverse कर दो तो आपका answer क्या होना चाहिए R A B B A B इसका आपने उल्टा लिख दिया वस R A B B A B तो आपको यह reverse करके देना है यह आपकी reverse string अगर इंटीजर array में होता तो आपके लिए बहुत साम था मैं आपको integer array बना कर देता कि 1 2 3 4 5 सका reverse कर दो तो आप मुझे 5 4 3 2 1 दे सकते थे आपको आता है आप सीख चुके है स्टार्ट एंड स्टार्ट एंड स्टार्ट है क्या मैं बोलूँ कि यह भी सेम लाजिक लगना है कुछ भी खासकतरनाक ऐसा मुश्किल नहीं है सिम्पल चीजे है चलो मैंने बोला यार के दोस्त ऐसा कर इसको रिवर्स करना है वाइड कर दे वाइड रिवर्स आपने बोला कि क्यार नेम ठीक है यहाँ आपने आपने मानलो अपने लेंट निकाल चिक हो ना तो यहाँ पर दिक कर दो ही है रिटर्न वैल्यू दिक कर दा रिए इतना आपने कर दिया इतना आपने कर दिया ठीक है मैं बोलूं कर int s is equal to 0 मैं बोलूं int e is equal to n-1 इतना ही तो गरते थे पहले बिए इतना ही पहले वाइल s less than e कुछ भी नहीं करना हो था exact same code आने वाला है swap या आपका name s++ name e- मैं बोला दोस्त हो हो गया code अब अपनी दोबारा अपर प्रिंट करके देख लो reverse करने के बाद reverse name name comma यहाँ आपने इस कुछ टोबर करा लिया मान लोग नहीं पर मैंने बोला दोस्त चला के देख ले उसने बोला enter name मैंने बोला बबर उसने वाइसा रिवर्ट्स करके देदिया तो exact जो हमने integer के case में रिवर्ट्स किया तो वो इस सेम रिवर्ट्स यहाँ पर भी मिसला आ पा रहे है हमारे लिए यह करना बहुत आदा आसान था वो इस सेम चीज़ा उसने बोला in place ना इसको reverse करते दोस्त इन पेस्रिवर्ट्स करते मतलब extra memory मतलि हो जितनी memory देख इसी में गड़तो जो अटना है इस姐या कोई भी करते है मं ratios पूलता मेरा function काई copy काउस करना मैं भी मैंने ले मेरा function पेस्द हरं ले मेरा function और यह जो है इस प्रकार है जोढ़ो मैंने इसको फटाकर यह ही डाल दिया मैंने इत्था के यह ही डाल दिया असने के लिए रिवर्स करने है इसके साट होने है जी रिव हम एन हुना है N इसके से में कि एन है इसके से में we s. size 9 क्या है कि आयच जलते है यहां ऑनाम है अगर इसके लिए तो जहां पर जर्ड़ाइब लाएगा sd कर दिए s को हमने स्ट कर दिया इसको मने इंडेंटेशन दोड़ी ऐसी ऐसी टाइसी कर टाखी है भी ठीक कर देते हैं बहुत बड़ी या तो त्राई कर देखेंगी लगा दन कर यह बार एक बाट राई करियो उसमें वुलाद चल गया मैंने रखोराई कर लिए इधिरक्टर से उल्ट है इधिरक्टर नहीं रखा यू थोड़े फटने हाले केस को सकते हैं यहां पर चल आ क्यों यहां पर उसनों बोला कि string की length at least one तो होनी होनी है तो वो यह वाला test case validity नहीं है इसको उटा सकते हैं run करियो सभी चल रहा है तो मैंने बोले यह ऐसा कर एक पर try कर कर देगे इसको submit कर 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 देगे क्या पता कि सही आज आज अंसर उसनों मैंने बोला भाई क्या पता क्या पक्का सही आना है तो इस पकार आपने एक string को reverse करना सीख लिए आपर question clear भी कर देगे टेस्ट के भी सारे पास कर देगे वो यह मज़े मज़े है जो understanding अपकी area के time पर दी reverse करना यह वो यह से understanding आपने यहाँ पर लगा दी आपका काम दमा के दर तरीकी से हो गया तो यह question मैं समझ में हाँ चुका है अगले question की तरफ चले अगला question क्या कहता है check if a string is a palindrome okay palindrome क्या होता है पहले आपको यह समझाना पड़ेगा third question क्या कहता है third question क्या कहता है check palindrome यह वो question जो मेरे से मेरे college time पर practical ने पूछा गया था और मैं ऐसा हुआ था यह राम इतना मुश्किल हो question कोई कैसे हो सकता है और है कुछी भी नहीं बहुत असान चीज़ है देखो palindrome क्या होता है कोई एक इस प्रकार की string कोई एक इस प्रकार की string जो मैं string बोलता है तो वह क्याक्टर कहा रहा है समझ की चला मन गया कोई कि इस प्रकार की string मान लेते हैं कैसी है जो बड़ा a, b, c, b, a तो palindrome क्या होता है अगर मेरी ये string s है और मैं एक reverse निकाल दूँ मैं अगर reverse कर दो इसको इसको reverse करके भी क्या आएगा a, b, c, b, a same हा रहा है अगर ये दोनों मेरे same है exact same है तो भईया palindrome है ये logic है क्या बोला मैंने मैंने बोला एक string मुझे दिविया है अगर उस string का reverse भी वो ही same string generate करता है तो उसको मैं palindrome बोलता हूँ इस type की strings को मैं palindrome बोलता हूँ क्या मैं बज़ता हूँ कि car एक palindrome है कैसे ये car जो है ये आपके original string है reverse string क्या हो जाएगी RAC क्या दुनों equal है ना तो ये palindrome नहीं है मैंने बोला cat equal है क्या नहीं जा रTAC है कहां से equal है नहीं है भाई मैंने बोला यार बबबर equal होगा क्या आपने बैबबर तो यह रहा इसका reverse क्या होगा RABB AB नहीं है equal rate समझे मैं यह बात मैंने मुला यार कुछ तो होगा कुछ तो होगा कुछ तो होगा मैंना noon यह आपकी main string है उसको reverse करूँगा अगर reverse करके noon ही आएगा क्या दोने equal है आपने बहुत बहुत बिलकुल इकल तो भाई यह palan drum है तो इस प्रकार आपको समझ मैंगे कि अगर कोई original string और उसी string का reverse exactly equal आ रहा है same type का आ रहा है same ही आ रहा है तो भाई इस प्रकार की string को palan drum बोल देता हूँ अब हम चलते हैं कोशन के उपर कोशन क्या कहरा था रिष्टा क्या कहलाता है कोशन हमें यह वाला example दिया दोस्त इस इस प्रकार का इसने इसमें yes वोल दे कि परिंडरों में चेक करते हैं एक बार कोशन हम ध्यान से पढ़ेंगे तो हमें समझ में आए को इसने बोला कि consider alphabets and numbers only ignore करना symbols को और white spaces को सिर्फ alphabets को और number को इमान के चलना है हमें ठीक है तो यह आपको कि भाई यह परिंड्रों है या नहीं है इस प्रकार का कोशन मेरे सामने है यह मेरा कोशन है वह बहुत समझ माने था वह भी कर लोगी तो मैंने बढ़े दोस्त बहुत सिंपल है बहुत ज्यादा सिंपल पहला अप्रोच जो आपके दिमाग में आ रहा होगा भी वह क्या स्ट्रिंग बनाऊंगा रिवर्स टिंग बनाऊंगा रिवर्स बनांओं घ्पारी और comparison करके मैं पता लगा लूँगा कि यह equal है या नहीं है और उस spaces पर मैं yes or no प्रिंट कर लूँगा मैंने बहुत दोस्त बिल्कुल सही है बट यहाँ पर आपने क्या किया है यहाँ पर आपने extra space ले लिया एक नई string बनाने के लिए यहाँ पर आपने extra space ले लिया complexity आपकी चलो ठीक है आपने reverse string बनाई off end लगा होगा comparison किया off end लगा होगा तो complexity आपकी off end ही आ गई time complexity ठीक है तो आपने extra space ले लिया है दोस्ते मैं बोले हुआ इस बिना इस array के साथ करके दिखाओ तो वो वाली गेम आपको समझाते हैं एक बार हम approach second आपकी ठीक है तो मैंने के बनाद दोस्त बहुत असान है आपकी मानलो string जो दे रखी है वो क्या दे रखी है A, B, C, B, A ठीक है तो इसको अच्छे से बनाते हैं फिर समझाते हैं आपको यहाँ A पढ़ा, यहाँ B पढ़ा, यहाँ C पढ़ा, यहाँ B पढ़ा, यहाँ A पढ़ा इसका index 0, इसका 1, इसका 2, इसका 3, इसका 4 अब त्याहन से देखो इसको बहुत अच्छे से हमें basically करना क्या है हमने इसको reverse किया हो तो यहाँ पर A, B, C, B, A आता तो हमने इसको इससे compare कराया in short हमने इस वाले को इस वाले से compare तो कराया है क्योंकि इसका reverse करके यहाँ पर आया होगा मैं यह बात दुबार समझाता हूँ, मैंने आपको क्या बोला मैंने बोला कि हम क्या करते, approach 1 में हम इसको reverse करते तो यहाँ A, B, C, B, A यहाँ A, B, C, B, A पहले मैंने को compare करता हैं, फिर मैं इन उनको करता है इन्चिहर रहे हो और इस करेक्टर को यह से कम्पिर कर रहे हो यह तो हमें का रहा है कि मुझह इसको इसका करवा पहले तो मुझा यहां पर यह स मंध़ बोले लखनnothing और यह ई होगया बढ लिया स को स्टार्ट किया जीरो से एको स्टार्ट किया एनमानेफर इंडेक्स से अब मैंने इनको कंपेर कराया मैंने बोला कि यार जो भी मेरी str यह स्ट्रिंग जो है मैंने इसको कंपेर कराया कि str of s is not equal to str of e i तो भाइया सीड्रण जीरो कर दो स्टमितन तो आगे चलते रही है अगर आ रहा है तो आगे चलते अगर आरा आगे बढ़ गया होगा हुम सब्सक्राइब प्रॉसक्तर आगे बढ़ चाहिए अब आपका S जो है वो क्या होगा S आपका होगा 1 यानि आपका S का यहाँ आ चुगा है और E आपका 3 होगा E यहाँ चुगा है तीक है आपने इन दोनों compare करा लिया यानि कि हमें इनको आगे बढ़ाना पड़ेगा S को यहाँ पर E को यहाँ पर आपका S क्या हो गया 2 और E क्या हो गया 2 compare करा यहाँ C को C के साथ ही यह equal आगा तो आपने S को आगे बढ़ा गया S जो है यहाँ पर आगया और E जो है यहाँ यहाँ पर आगया अब क्या हुआ S जो है वो बढ़ा हो गया E से इस केस में पताए रुपना है भाई रुप जाओ तो इस परकार हम code लिख सकते हैं हमारे ले बहुत असान है इस परकार के question मेरे साथ ने पहले भी हमने किये हुए बहुत असान है हमारे ले question अगम ध्यान से reverse वारा logic भी देखे है तो वो कही ना कहीं इस परकार से compare हम कर रहे होते है तो मैं reverse क्यों ही करा हूँ जब मैं इस परकार से question solve कर सकता हूँ तो मैंने वह लेक मैं फंक्शन बनाया के bool check palindrome check palindrome इसके अंदर क्या हुआ पहला array बढ़ा होगा character array square a उसको यह होगा square b इस परकार का अब देखते हैं क्या हुआ होगा पर यह दो क्यों है single यह है single check करना अपने को मैंने मान लिए कि आपने साथ में इस के लिंट भेज़ दी होगी निकालना को बड़ी बात नहीं अब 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 देखा होगा अब आपने क्या किया int s is equal to 0 आपने int e is equal to n-1 इस परकार आपने वोला while s less than equal to e आपकी जो क्या ट्राय रहे है उसका आपने compare करा लिया कि if a of s is not equal to a of e तो वह यह return दीरो बहुत बढ़िया और यहां पर आपने एक मिना ठीक है बिल्कुर सही और नहीं तो आप क्या करोगे else वाले case में इस ख़र अच्छे से लिख देता हूं ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए अगर ऐसा है तो return 0 करते ना दोस्त अगर नहीं है तो s को आगे और e को बीच ले आओ नहीं है तो क्या करोगे s plus plus और e minus minus इस प्रकार ठीक है यह आपने कर लिया तो यहां पर आप बाहर आए आपने बुला कर यहां तक पहुंच गए हो तो भाया तुम तत भाया तुम पैलेंड्रोम ही हो चलो अब हमने इस प्रकार कर लिया अब एक बार हम क्या करेंगे हम एक बार इसको चेक कर लेंगे cout palindrome और not output हो क्या रहा है हमारा इस case में मैंने print कर दिया कि इसको check palindrome को इसे मैंने अपने string भेज़ दी जो की है name और इसका length भेज़ जो की है n sorry l-e-n अब मैंने क्या किया मैंने इसको चला कर देख लिया मैंने clear कर दा पहले इसको मैंने बोला run उसने बोला enter your name मैंने बोला बबर उसने नाम तुम्हारा बबर है नाम तुम्हारा बबर है length इसकी चे है length 6 है आपका reverse जो है वो इस पर कार का आएगा palindrome है या नही है उसने बोला 0 false नही है palindrome मैंने बोला ठीक इस बील्ही साही बात है मैंने बोला कि मिरश्य नाम है noon noon enter मारा उसने मारे parindrome है नहीं है मारे parindrome है अबना आगया मैंने बोला इस variation try करें मैंने मरे नाम है noon यह वहला एक n बड़ा है इक n चोट है उसने अन थें ब lt तुम गलत फहल रहे हो तो इस चीज का धिया रिखाना है यहा my और question के अंदर question आज पढ़ लेना कि तुम्हें same collector को upper case को under case द Civ case को same चीज माननी है नहीं नहीं माननी है जो हमने अभी logic लिखा है अपर case को अलग चीज मान रहा है और lower case कोène चीज मान रहा है तो इसलिए भूल रहा परिंड्रोम नहीं है कोशन में पढ़ना और समझना क्या वो सेम चीज तो नहीं ठीक है तो आपको परिंड्रोम को लॉजिक लिखना आ गया है कुछ भी नहीं होता आपने स्टार्ट लिया एंड लिया दो पॉइंटर लगाए एक स्टार्टिंग में इक decisive में परिंड्रोम हो इसलिए अब चलते हैं हमारे कुश्ण स क्यों ज्कालना भी सीक लिया अब चलते हैं हमारे कोश्चिंग से उपर जो क्या कहता है वो पढ़ने यह कहता तो ཆ यह स्ट्रेंग दू पढ़ा है नहीं ओर है दोस्त वहीं चल रहा है अब आपको सजाते हैं इस चीज को सेम् वर गवन एस्ट्रेंग आपको चेक करने के परेंटरोम है नहीं है और आपको सिफ एल्फाबेट या फिर नमबरों कुंटर करना है नहीं A-Z तक मानलेना वैलिट चीज और 0-9 वैलिट चीज मानलेना जो भी एक्स्ट्रा करेक्टर एट लगाया है वाइट स्पेस लगाया है वो बक्वास चीज़े हैं तो पक्वास चीज़े हैं तो समझ गए इस नाट केस है तो इसका मतलब क्या है किछाय क्ष अपर डौइेट हो चाले ओवर कैस हो दोनों सेम चीज मानलेना जार जासे हमारें वाले जास में गजा था बड़े वाले में को इक ही फ़ॉमैट के इंदर के अंदर ले आता है तो मानलों की में इपस कोई भी आ रहा है तो मैं कियसे करूँगा अगर मैं पास मान लो कि इसी कोशन है मुझे इसको परेंटरों मानना होता है मतलब मैं इसको not case sensitive कर दूँ तो किस प्रकार कोशन मतलब कोड मैं ऐसा क्या चेंज करूँ कि उमान जाए तो कर मैं एक function मना दूँ मैं बोलू कि function मैं ने बनाया character to lowercase इस प्रकार का और इसमें मैंने character भेजा होगा और यह क्या करेगा हमेशा कोई भी character आएगा तो चेक कर लेगा अगर वो पहले से lowercase है तो वही return कर देगा अगर वो upper case में तो इसको lowercase में convert करके भेज़ेगा दुबा ch greater than equal to a and and ch less than equal to less than equal to what? z तो अगर अगर तो इसका मतलब क्या है मुझे क्या करना पड़ेगा lowercase character तो मैंने क्या किया है? दोस्त क्या किया जाए? क्या क्या किया जाए? इसमेंसे तू सबसे पहले a- कर दे सब्यों मैं यह चीज़? इसमें तू a- कर दे और फिर इसमें छोटे वाला a Plus कर दे क्या इसे मैं समझ में आ रही है और इसको return करते दोस्त अब देखते हैं इससे में क्या मिलेगा समझते हैं मानलो मैंने इस पूरे और का comment out कर दिया या फिर छोड़ो मैं आप आगे चला देता हूं मैंने आप लिगा cout और corrector is to lowercase मैंने क्या बेज दिया होता a बेज दिया होता मैंने ने b बेज दिया पहारी लाइन या हो गई मैंनेCu et इसका क्या हो गङा इसनने था कि च्छोटे वाले B के लिए आपका answer का आया है छोटे वाला B ही आया है और बड़े वाले C को आपने lower case वाला function भी आया है तो आपका answer का या छोटा वाला C आया है बहुत बड़ी है तो यानि बिक्तल सक्सेस्वली काम कर रहा है कोई भी इसको character दूँगा है A से Z के बीच में अगर वा lower case हुआ तो as it is का as it is आ रहा है मैंने छोटा वाला B दिया तो मुझे B का B आ गया अगर मैंने बड़े वाला C दिया तो मुझे lower case में convert करना तो मुझे lower case में convert कर दिया भाई यह कैसे किया चल तो रहा है पर कैसे किया यह समझते है मैंने क्या बोला मुझे पता है कि मेरा ग्रेक्टर जाओ कहीना कहीन इस A से लेके इस Z के बीच में कहीना भी लाई करता है ठीक है इस समझ में आ रही है और मुझे क्या बता है कि मुझे उसको इस A से लेके इस Z के बीच में बनाना है बहुत बढ़ बढ़ या तो मैंने क्या किया कि यहां पर कहीं से लाई करता है मालो बड़े वाला B है मैंने उसमें क्या मानिस कर दिया A मानिस कर दिया तो बड़े वाले B में से बड़े वाला A मानिस हो रिफरेंस में क्या आएगा 1 इसे मैंने ये वाला A प्लस कर दिया मैंने किया 1 प्लस ये वाला A A में 1 प्लस करेंगे तो क्या आएगा ये वाला B अरे दोस्त वही तो कर दिया तुने बड़े वाले B से छोड़े वाले B में कर दिया नहीं समझाया कोई बात में दुबार समझाते है मैंने क्या बोला कि मेरे पास एक character पड़ा हुआ है जो कि यह बड़ा B मैंने एक simple expression मनाया मैंने बोला तो simple difference लिलो कि अगर तुम्हें बड़े वाले character हो upper case वाले character हो तो upper case थे ही minus कर दो मैंने बोला ch minus a इससे तुम्हें क्या मिलेगा इससे तुम्हें एक difference मिलेगा जिसको तुम add करोगे lower case वाले में ताकि तुम्हें तुम्हारा resultant character मिल जाए क्या जिसे मैं समझ में आ रही है सुपार समझते हैं अगर मानलो मेरे पास 1 होता यह वाला तो इसको मुझे integer में अगर बनाना होता मैं इस one में से यह 0 मानस कर देता तो यह मानला पूस्ट वाला बना जाला क्या चल रह वह यह नहीं समझा रहा बिलकुल भी ठीक है तो इसकी कुछ s काई वैल्ली होगी मानलो इसकी s काई वैली 45 है जो भी हसी होगी इस से कमी होगी इसके डेफिनेटली, कॉमेजेंस वाली बात है, 40 मैं से 44 गए, आपका 1 आगया, तो यह इंटीजर का 1 आपने निकाल लिया रोज, इस प्रकार, से हम उसी प्रकार, आपने जब CH में से A माइनस किया, यानि जब B में से A माइनस किया, तो इसकी कुछ S काई वैल्यू हो, माणलो 65, और इसकी माणलो क्या होगे, 65 इसके तो 64 ही होगे, क्योंकि B है, B से पहले A आता 64 होगे, तो इसका डिफरेंस क्या आएगा, मैं शबन आएगा, है ना, और मुझे क्या पता है, कि यार, इस यह है A, इसे माणलो कुछ value है, 97 माणलो, इसमें अगर मुझे 1 प्लस करना है, तो इस वो B ही तो बनाएगा, समझे, S काई value की game है ये, समझ में आई, तो माणलो मुझे upper case से lower case करना होता है, तो मैं कैसे करता हूँ, simple है, कोई character है, C, वो upper case में है, उसको lower case में करना है, मैं सबसे पहले उसमें से A माणिस करता है, ताकि मुझे difference मिल जा है, उसमें चोटा वाला A प्लस कर देता, ये होगा, अगर माणलो मुझे lower case से upper case करना होता है, तो बहुत simple है, CH में मैं एकटर पढ़ा हुआ है, मैं इसमें चोटा वाला A माणिस कर दिया, फिर मैं इसमें बड़ा वाला A प्लस कर देता, बहुत बढ़िया, तेक है, माणलो मुझे कोई number दिया हुए, character की form में, मुझे उसको असलियत number में convert करना है, जैसे 1, मैं कुछ नहीं करता है, CH में से 0 माणिस कर देता, और मेरा answer आ जाता, done, S का E value उसकी बात हो रही है, आपर जब यह माणिस हो रहे हैं, तो S का E value इस माणिस हो रही है, और वहां से मारे result निकल गया आ रहा है, यहां से आपने माणिस करके, S का E value वाले difference निकाल लिया, उस difference को आपने इस में add करके, आपका character निकाल लिया, मैं समझ रहा हूँ कि आपको logic समझ में आ चुका होगा, बहुत अच्छे से, तो हमें यह चीज समझ में आ चुकी है, अब अगर मैं यह वाले case जो है lower case वाला, उसको यहां लगा दूँ, इसका भाई, पहल तो नून के लिए palindrome false आ रहा था न, अब देखते हैं क्या आता है, अब क्या आगे, अब क्या आगे, palindrome आ गया, दोस्त बन आ गया, तो अब वो not case sensitive भाई, मंझ में आगे यह वाली बात, बहुत बढ़िया, ठीक है, अब हमारे कोशन में आपको यह वाली चीज़ पर तंग नहीं करेगी, आपको यह चीज़ करनी आ चुकी है, आगे चलते हैं, एक simple example उठाता हूं तागि आपको समझा पाऊ, तो मैंने simple example उठा लिया, यह वाला, देक है, यह यह यहां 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 तो यह चीज आपका केस एक आ गया इस कांसर आपका नो आ गया आप में पहले वाले केस लिग लेते हैं और बहुत-बड़ा साइच्छुटा सा लिग देता हूं यह वाले समझाता हूं आपको मैं हास में क्या लिखा हुआ है फाइव कोशन मार्क थ्री सिक्स एड़ दिरेट 6 कोशन मार्क 35 हमने सिर्फ नंबर्स और करेक्टर सी कंच्डर करने है उसके लावब कुछ भी चंच्डर नहीं करना है मैंने क्या बोला सबसे पहले स्टार्ट यहां पे है और एंड यहां पे है यह मैं रही है मैंने फाइव को फाइव से कंपेर किया दोस्त से मैं आपना बिल्कुर ठीक है मज़ा आ गया फिर आप गई कोशन मार्क पर यार कोशन मार्क पर जाते ही नहीं है फिर आपने इसको कै पेर किया बढ़ी है फिर आप चले कि आगे और यह आप जाते ही नहीं आगे जाना पड़े है कि यह जाते है क्वाई इस पर रुकना यह जब भी आगे बढ़ा होगे तो यह चैक करना क्या यह नंबर यह अलफा बेट में से 1 है अगर हां तो रुक जाता हूं नहीं तो और आ यहां पर आएंगे, यहां पर आएंगे, S++ E- यहां पर फोड़ा चेंज आएगा, यहां पर फोड़ा और आगे बढ़ना पढ़ सकता है, अगर वो एक special character, space, white space पगार को चीज़ है, तो यह वाला question जो है, आपके रहे if after converting all upper case letter into lower case letter and removing all known alpha numeric characters, it reads the same forward and backward, alpha numeric character letter होते हैं और number होते हैं, बिल्कुल same exactly, जो हमने पीछे वाला question देखा है, उसकी तरह ही मुझे ही लग रहा है, क्योना string, अच्छा हो यह string नहीं बताई आपने, चलो यह बता देते हैं एक बार, अब मालने ते हम को कोई ऐसे topic के फज़ाते हैं, जहां पे नहीं समझ में नहीं नहीं आ रहा है कि यह पर्टिकुलर चीज कैसे समझो और कहा है समझो तो C++ से related को topic है, मालों कि string नहीं पता क्या होता है यह आपके बहले के लिए बता रहा हूँ थाकि आपके फसो फ्यूचर में तो आपका पताओ कि कहां पर जाना है मैंने बोले है string c++ पहली से टागी c++.com मैं इसमें कुझ गया यहाँ पे आपने string के बार में जो तकड़ी knowledge है पूरी यह इन कर लोगे आपको बता रहा है string क्या है एक प्रकार की class है string class के बार में बात करने बाले है class क्या होता है मांगे discuss करेंगा अब आपकार समझ सकते हो कि यह कुछ भी नहीं है जो चीए हमने भी character is के बार में चीज है यह सेम वही चीज है मेमरी में वही चीजए हो रही है इस सेम ओंचिन से ऐँ आप उक्षन हे अब यूज़े diffy यूज हो ओगा है इस प्रकार लहा के बाए है इस में कुछ इंबेट फॉंक्शन है आप तक दिपन है अंत्सिंस निकाला है str.length str.length लेंस निकल गी तो महनत नहीं करनी पड़ी आपको और क्या क्या फंक्शन से भाईया मैं और क्या क्या यूज कर सकता हूँ यहां पर यह भिन भिन प्रकार की चीज़ें इसको यूज करके आप चीज़ें निकाल सकते हैं मैं आपने बोला कि भाईया मुझे स्ट्रिंग कर देना कुछ डालना है मतलब मैं आर के बाद कुछ पुछ एड़ करना चारा हूँ मैं बोला है str.pushback यहां character डाल दे भाईया आपने बोला मुझे c डालना है तो आपकर आंसर क्या बन जाएगा b a b a r c ठीक है store कैसे होगा b a b a r c null character इस परकार समझ में आगया आपको ठीक है भाईया इस परकार pushback करते हैं तो भाईया popback option भी है मुझे मानलो बबर में से r हटाना है यह हटाना है मैं कहा लिखूंगा str.popback अब मेरा answer क्या होगा b a b b a store कैसे होगा b a b b a null character इस परकार समझ में आ रहा है भाईया बहुत सब्सक्राइब भाईया बहुत साइब चीजह है find function कैसे use कर सकता हूँ copy कैसे use कर सकता हूँ apps of str कैसे use कर सकता हूँ compare कैसे use कर सकता हूँ यह वो चीजह आपकी use होती है बार बार अब अंदर internal functioning कैसे है कैसी सीज़े काम कर रही वो भी आपके समझ में आ चुगी है बढ़िया दन है भाई आप string के साथ कोशन करवाना और फिर समझ में आए अच्छी से मैंने बोला ठीक है दोस्त तो इतना मैं समझ में आगे कि यार ठीक है हमारे पार कुछ inbuilt functions है उसका हम यूज़ कर सकते हैं लाइबरेटी के अंदर तो इतना मैं समझ में आगे यार ये एक प्रकार की class है जिसके अंदर कहीन है कम एक character array ही यूज़ कर रहे है एक string का implement करने के लिए और कुछ-कुछ functions हमारे पास है इसका यूज़ करके हम बहुत सारे फायदे उठा सकते हैं एक homework आपको यहां पर करना है homework क्या कहता है homework कहता है आपको एक बार difference देखना है key differences आपको देखना है key differences between आपका character array and string इसमें difference तो कुछ होगा कुछ difference तो मुझे बता दो वो आपको homework में करना है को देखना है character array में और string में क्या differences है किस प्रकार यह अलग है एक example में आपको दूँ अगर मैं बोलूँ कि आपका एक character array है अगर आपका एक character array है इसके अंदर अगर आपका मालो आ गया बी आ गया फिर एक null character आ गया फिर c आ गया फिर d आ गया और आप c आउट कर रहे हो तो एक पर output देखना क्या आ रहा है आपकी string है जिसके अंदर यही same चीज़ पढ़ी है उपर वाली a b null character c d और यहां मालो आपका काम है अगले question पर जो की है valid valid palindrome इसको एक बढ़ो फिर आप प्रोच इसस करेंगे तो क्या करना है हमें fall to collector हटाने है fall to collector हटाने है second जीज़ करना है सब lower case में होना जोगिए ठीक है यह जीज़ करना है और फिर का करना है फिर बस पर इंड्रों चेक करना है यह हमारी algorithm हो गई हमारा दिमाग में गया रहा है तो कुछ-कुछ मुझे करना है मान लेते हैं एक दो तीम चार पांच शे साथ आठ एक i मेरा यहां से start है जैसे ही मैं और मैं अपने के loop चलाऊंगा जो कि यहां से लेके यहां तक जाने वाला है जैसे ही मुझे कोई valid character मिल जाएगा valid character क्या होगा या तो भाईया a-z के बीच में या तो भाईया a-z के बीच में या तो भाईया 0-9 के बीच में यह तीन ठीड़े कोईशन के हिसाब से कोईशन बोलने अलफनिमरिक इसलिए तो अगर इन तीन में से कुछ भी होता है तो शिंपल से चीज है भाई मैं उसको swap करवा दूँगा मैं उसको swap करवा दूँगा किसके साथ i value value के साथ और मानलो यह जाए j के साथ चल रहा है वह ही समझ भी हो i value के साथ और j value के साथ done आपने swap करा दिया फिर मैं i को आगे बढ़ा दूँगा क्योंकि यह वाली तो valid value डाल चुक है आप तो i आगे बढ़ जाएगा done है तो आपने एक algorithm बना लिगा if valid character then swap then increment i done है done है फिर एक ऐसी पोजिशन आएगा जब यह loop खतम हो चुगा होगा और i कहीं पर होगा तो आप वहाँ पर जाके बस मैंने character डाल देना तो आपको लूप खतम हो गया मैं दिखता हूँ code मैं आपको दिखाऊँगा अच्य समझ में आएगा तो हमें logic कहींगे समझ माया है हमें समझ माया है कि तीन चीज़ हमारे पास है पहले file to character हटाने है फिर sub global case में करना है और फिर parantrum चेक करना है तो step by step चलता है एक बार मैंने क्या बोला मैंने बोला कि दोस्त कुछ नहीं start करो file to character हटा दो file to character हटाने file to character हटाने file to में क्या आता आपका alpha-numeric character है अगर मैं अपने आपको समझाओ तो यह वाला part जो हमने आप डिसक्स किया अभी इसको छोड़के जो भी होगा file to होगा तो मैंने आपने एक function मना लिया पहले जो में दर्शा आएका इंचीरों के बारे में इसका नाम नहीं दिया bool bool valid इसके अदर एक character आएगा आज तो हार्ट टूड़ गए हमारे लित रिखते हैं ठीक है तो हमने इसके अदर character भीच हम चेक करें किया valid है कि नहीं है इसके अंदर अगर आपका CH जो है वो greater than equal to A है and CH जो है वो less than equal to Z है तो तो भाई है valid character है ठीक है copy मारते हैं paste मारते हैं इसको मैंने कर दिया अगर वो बड़े A से बड़े Z के बीच में तब भी valid character है अगर वो 0 से 9 के बीच में तब भी valid character है बहुत बढ़िया इस case में return 1 valid है भाई else में क्या करना return 0 कर देना बहुत बढ़िया तो false character हटाने है था हमने क्या बोला कि एक ना i start कर देता हूं 0 तक 0 से और एक नई string बना देता हूं string temp इसको मैं initialize कर दिया empty string बना के empty string है और एक loop चला देता हूं ठीक है logic आपने समझ लेके मैं क्या करने वाला हूं loop चलेगा j is equal to 0 से लेके length मुझे पता है निकाल नहीं आ चुकी है j less than s.length इस प्रकार अब मैंने क्या बहला if valid s of i नहीं दो j अगर valid है तो उसके इसमें आप को swap करोगे आप को swap करोगे s of i को comma s of j को इसमें दोबार समझते हैं किसको swap कर रहे हैं इसमें नहीं करेंगे हम क्या करेंगे अगर नहीं string बना दी तो इसमें डालेंगे तो नहीं string में बस डाल देंगे हमने कह वहला हम बस नहीं string में डाल देंगे temp.pushback temp.tm कर ढड़ोगे आप s of j डाल दो क्योंकि वह valid character है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है सही है क्योंकि वह valid character है अब हमने pushback वाली functionality उसके लिए तो मैं आई वाली need नहीं है इसकी कुछ यार अभी तो अभी तो नहीं है at least तो इस पकार आपने यहां पे अपनी एक temp string बना ली है जिसके अंदर सारे fall2 के character हट चोके हैं अब बहुत बढ़िया अब मैंने का बोला इस में lower case में कर दो सबको थीक हमने फांक्शन और ली लिखा हुआ है शायद हमने function अलली लिखा हुआ है यह रहा है लोवर केसमे करने वाला function है इसमें हमने एक चीज मिस कर रही है इसको सीह कर देता है जो इसमें हमने एक चीज मिस करी हुई है अगर यह हूँ या फिर नंबर भी तो सकता है तो नंबर को लोवर केसमें ऐसे करोगे इस प्रकार, तो same thing return कर देना, बहुत बढ़ी है, तो मैंने को बहुत है लूप चला दो, एक लूप आपने चला दिया, और एक लूप आपने चला दिया, और फिर आपने क्या बहुत है, कि temp जो है, उसका जो it है, या j से आपने चलाया है, is equals to, इस function में डाला आपने, और ये temp of j आगया, ये भी आपने कर दिया, थार्ड पार्ट क्या था, परेंट रूप चेक करना था, आपने पाइल रूप वाला function में उठा लिए, यहां और लिग बना चुके, इसको भी हमने डाल दिया, यहां पर भहिया, यहां ध्यान से देखते है, गलट डाल दिया, हां चलना चाहिए, लोवर केज में करने के नीड नहीं कि पहली सब कर चुके हैं, इसको भी हटा देते हैं, और ये आपका code हो गया, तयार, बहुत बढ़िया, आपने यहां पर जाके क्या बोला, return, यहां पर आपने function का नाम copy मारा, check palindrome, temp, मैंने बोला एक बर चला के देख ल हमने आप बसे app डाल दिया, यहां पर एक कमेंट में डाल दिया, ताकि आपको समझ माया है, check palindrome, एक बड़ कुछ खतरना case होते हैं, वो समझ लेते हैं, एक case है इसमें empty होगा, एक case है जिसमें space होगा, एक case है जिसमें comma होगा, एक case है जिसमें aq character होगा, यह चला के देख एक बड़ क्या आता है, एक देख लेने जिए कि जलती तो नहीं कर रहे हैं, बाद बड़िया, तो इसमें वोला इन्वाला case एक जिस्ट नहीं करता है, इसको अटाओ, अब चलाओ, तो कहीं फट्टेगा कोड, यह कोड़ सही चल रहा है, तो मैं सम्मेट कर सकता हूँ, मैं इसमें पर उपर डाला को, शायद कुछ को चेंजिस करने पड़ जाएं, नीचे रखा तो ठीक है, अभी जैसे हमने लिखा वैसे चल जाएगा, तो आपको यह वाला कोशन में समझ में आ चुका है, अब तक हमने पाउल नंबर 3 भी कर ली है, बहुत बड़िया, आगे इस प्रकार से कुछ कुछ चीज़े दे ही है, आप जहां से लिख दो करेक्टर भी होगा, यह दो कुस ऑफ़िए यह वाइट सपेस भी है, और बताभ वह यह जो है और वाइट सपेस है, और आपको का करना है, हर चीज को जो है, वो रिवर्स कर देना है, और, ठीक है मैं सम माइग का उटा कर दो, ym. स्पेस स्पेस्ज दिया हुआ है. फिर name का उलटा दो, e-m-a-n जिया हुआ है. इस को उटा कर दो, si स्पेस्ज दिया हुआ है, फिर e-v-ol दोसरी आपका ओट हूँद है. एसको reverse करना है, इसको reverse कर दो, YouTube कर दो, YouTube еटिके पर बीच के spaces इंट्राक्ट रखना जैसे हैं वैसे रखना spaces को इन और करें और words को रिवर्ट करें क्या यह कोशन आप खुद कर सकते हैं जहां समझ के देखते हैं एक बार क्या करना होगा अपरोट पतायाता हूँ आपको इक बार जाओंगा मतलब मैं मैंना बस ट्रिंग बनाता जाओंगा एक स्ट्रिंग में क्रेट करता जाओंगा क्रेक्टर को उठा के अपने क्रेट कर ली जैसे ही मुझे स्पेस मिलेगा जैसे ही मुझे स्पेस मिलेगा उस केस में क्या करूंगा समझ दे मुझे जैसे ही space मिला, यानि मेरे एक word complete हो जुगा है, बहुत बढ़ी है, अब मेरे word complete हो जुगा है, तो जो word मैंने create किया हुआ है, यहाँ string के लिगा word लिए देता हूँ, उस word को reverse करोगा, reverse करते है word को, बहुत बढ़ी है, ठीक है, तो उद बार समझते हैं, जैसे मुझे space मिलेगा, जैसे मुझे space मिलेगा, आपने word को reverse कर दिया, बहुत बढ़ी है, एक case है, जब space आपको नहीं मिलेगा, बढ़ word complete हो चुगा है, लास्ट वला case, यह love है, अब आगे space नहीं है, अब क्या करोगे, आगे null character तो है, तो यहाँ पे एक और case लिग दो, यहाँ पे क्या case लिखा, जैसे ही मुझे null character मिला, जैसे ही मुझे null character मिला, दो, फिर से reverse कर दूँगा word, तो यहाँ, space को कैसे handle करना, यह आपको दिमाग लगाना है, सब मैं बता दूँगा, इस question कुछ solve करने के try करना, दिखने में लग रहा है, medium लिखा हो, बट यह question जो है, हमारे जो question में recently भी किया, उस से असानी question है, तो यह question आपको करना है, reverse order string और मजा आजागा solve करने के बाद, daily challenge कर भी मैंने, पर सो रात को solve किया हो, शहाँ, यहाँ, किया था, जूट हो बोल रहा है, मैंने किया था, मैंने किया था, मैंने किया था, वाई सही में किया था, तो, अब चलते है, हमारे maximum occurring character in a input string, यानि एक string आपको दी हुई है, उसमें कुछ-कुछ character दिये हुए, एक string में आपको कुछ-कुछ character दिये हुए, जैसे कि यहाँ पर test दिया हुआ, तो आपने का बोला, T कितनी बार आया है, दो बार, E कितनी बार आया है, एक बार, S कितनी बार आया है, एक बार, S क यह यह को चोड़ना को ट्राइए पहुत सँ आने कुछ मिश्किल नहीं है फर यह कोड़ना कैसे है वही तो समझाने आए आपको टिक है तो मैंने क्या बोला कि मैंने इक string बना लिए होगी s और मैंने जाकर सीथ आपको बोल जाओ है scene या को string ते यार आपको बताना है maximum occurring character कहुन सा है मैंना बता दी है हाँ ऐसे मैंने बुला care get maxi मैं अपने इसाब get max occurring character इस प्रकार मैंने function मना दिया इस मैं string दे दिया इस बहुत बढ़िया दियान से जीखते हैं हमारे पास total number of characters कितने होते हैं एक बार समझते हैं एक बार constraint पहले पढ़ लेते हैं बहुत बढ़िया constraint पढ़ लेते हैं बार constraint क्या कहते हैं कि दो स्ट्रिंग की लेंज है वो 100 तक होगी और एक बार question उपर पढ़ लेते हैं इसके अंदर सारे के सारे character ही होने वाले हैं तो मैंने बोले हैं सारे के सारे alphabet केतने होते हैं 26 होते हैं तो मैं 26 alphabet store करवाने हैं अब वो alphabet आपको यहां से देखो तो भहिया वो a से z वाला भी हो सकता है वो a से z वाला भी हो सकता है दोर मेंसे कुछ भी हो सकता है मैंने बहुत कोई दिख करती हैं अब आप समझते हैं तो मैंने एक array बना लिए 26 का इन टाइप का मैंने इन टाइप का एक array बना लिए 26 का और उसमें मैंने count शोल कराने शुरू कर देख क्या यह लोजिकल लग रहा है ठीक है लोजिकल तो रहा है पर करेंगे कैसे समझते हैं क्या मैं a को 0 मान सेकता हूं क्या मैं b को 1 मान सेकता हूं उसी पकार क्या मैं z को 25 म मैपिंग करवा दिया आपने ठीक है इसी को मैंने बड़ा वाला बी भी मान लिया इसी को मैंने बड़ा वाला जी भी मान लिया तो इस वी को समझते हैं अगर मेरे पास lower case का character आया तो मैं क्या करूँगा उस character में से छोटा a- करा दूगा तो यहां से मेरा number निकल गया इस number को यूज़ गरके मैं बोलूँ क्यार a-r of your number प्लस प्लस काउंट बढ़ा दिया आपने अगर मेरे पास upper case में character आता है तो मैं करूँगा माइस कर दे बड़े वाले इसे मेरा फिर दुपार एक number आ गया मैंने फिर दुपार बोले गयार a-r of number अब कर दो लाइस पर लाइस पर ना यह दना है यह गेमती बस करना कैसे एक मिनट में करके दिखा दे आपको कुई दिखके दिखने हैं आपने क्या बोला कि मैंने इंट अरे बना लिया कितने साइस का 26 साइस का बहुत बढ़ी है इनिशाइस कर रखा मैं इसको जीरो के लेता हूं int i is equal to 0 i less than s dot length i plus plus इस प्रकार मैंने इसको फॉरलूप को लिख लिया अच्छा डंग से और मैंने क्या बोला दोस्त क्रेक्टर क्या होगा character ch is equal to s of i आपको समझने के लिख लिख रहा हूं कोई नीड नहीं है simple s of i यूज कर सकते थे इसको अब मैंने क्या बोला क कि दोस्त कुछ भी नहीं है if ch is less than equal to a and ch is less than equal to z तो यह कर दो अगर यह नहीं होगा तो common sense अपर case में होगा तो यह जो case है यह case दरशाता है lower case को यह case दरशाता है lower case को lower case में क्या करना है lower case में क्या करना है आपको क्या करना है int n आपने निकाला int n क्या आया ch minus a इतना आया तो यह आपका int n निकल गया इसका और अच्छे से कैसे लिखा जा सकता है int value is equal to 0 int index is equal to 0 int number is equal to 0 अंदर आओ अंदर लिखो कि number is equal to ch minus a अंदर आओ लिखो number is equal to ch minus a और बाहर आओ इससे और लिखो कि array of number plus plus इस परकार तो अब क्या हुआ आपका array prepared हो चुका है array of count आपने create कर लिया create कर लिया आपने बहुत बढ़िया यह आपने create कर लिया ठीक है मैंने बुले लिखो simple से चीज है अपना बस ना यह लेकर चलो अपना सिर्फ एक और traverse कर लो टू पास हो जाएगा i0 i less than s.length i++ अपना एक max बना लो int maxi is equal to minus 1 अपना बस लिखा करो maxi is equal to max of maxi, ar of i ठीक है तो इसमें वो number इसमें वो count आजाएगा इसमें वो count आजाएगा इसमें वो count आजाएगा हमें count आजाएगा हमने क्या बोला कि यार if maxi is less than ar of i इस case में क्या करो answer store करा लो answer is equal to i maxi maxi is equal to ar of i बहुत बढ़िया हमने आप answer के लिए variable बना दिया answer is equal to minus 1 इस प्रकार जीरो कर दिया कुछ भी लिखती है मतलब कुछ फरक ने बढ़ता है क्योंकि answer तो अप्रेट करने वाले हैं ठीक है यहां पर आए अब हमने क्या बोला कि care ch care care final answer final answer क्या होगा छोटा a plus कर दिया आपने answer को आपने इसको return कर दिया बहुत बढ़िया एक बच लाकर देख लेते हैं फिर आपको समझाते हैं मैंने बोला इसको run कर दो get क्या नाम था function का get max occurring character इसमें डाल दिया हमने string s मैंने बोला run करें दोस्त आपने run किया आपने बोला input दियो मैंने बोला test आपने बोला a ऐसा क्यों बोला आपने यह समझ रहते हैं एक बार चालो हमारे test में हम गए maxi जो है आसे करते करते ठीक है ठीक है तो हमने लूप चलाए 0 से लेके s.length तक हम एस्टूडी करना है हम लूप चलाने सारे characters के लिए सारे characters के लिए तो हमने क्या कर दिया चलादो हमने कहीं पर कोई अब ठीक है आप चलादो वसमें बोला क्या मैंने बोला test उसमें बोला answer आगे t मैंने बोला कि एक और case चला दिए यहां पर दे रखाओ test sample में answer आने चाहिए हमने इसको फिर से चला दिया answer लिख दिया test sample answer आगे e हमने बोला output में answer आने चाहिए t यहां पर हमने इसको clear करा और फिर से चला दिया t आ गया सही है code बिल्कुर भेंकर चल रहा है अगर आप चाहिए तो इसको यहां पर डाल के चला के भी जेख सकते हैं डाल के आप submit करके देखना हो जाएगा चल जाएगा अब देखते हैं हमने किया किया है चलो चलो अब मैं को सम्झातों मैं हमारी approach क्या थी सम्झाते हैं आपको यहां पर हमने यह double सोचने के need थी ही नहीं क्योंकि हमारा character सिर्फ single lowercase में होने वाले थे हमने फाल्तों में वहां पर चेक लगा दिया है ठीक है constraint में दिया नहीं वा बट logical लग रहा है मुझे आपको जब answers आपको देना है आपको उस टाइम पर पता होना चाहिए या फिर या तो हम इसको different different character मानके चले ठीक है तो हम यह जी समझ में आ रही है अब ही हम मान लेते हैं कि हमारा जो code है उसमें सिर्फ lowercase ही input में string आने वाला जो भी string होगी input में वो सिर्फ lowercase के लिए होने वाली है तो हम इसको इस परकार optimize कर लेते हैं कि भाई यह हटा दे और यह डाल दे ठीक है एक बार दुबारा चला लेते हैं यार कुछ गलती ना हो गई हो ठीक है आप देखते हमने किया क्या हमने सबसे पहले क्या बोला यार कि एक ना array बना लेते है और zero one two क्या दर्शारा है यह दर्शारा है a b c d z तक ओके zero map है a के साथ one map है b के साथ two map s के साथ ऐसे ही z map है 25 के साथ ठीक है और यहां value जो होगी वो क्या दर्शारी है यहां जो value पड़िए वो दर्शारी है count count of that character in string यानी string में जो string हमें input हैं उसमें यह particular collector कितनी बार है starting में सबको 0 0 दोने वाला है starting में सब 0 है हमने फिर क्या किया हमने यहां पर यह चलाया इस में इस लूप में क्या हम कर रहे हैं जैसे मान लेते हैं हमारा है input है output हमने क्या किया? zero कहाँ पर है मतलब हमने क्या किया o कहाँ पर तो मैंने बहुत है T माल लो यहाँ पर है कहीं पर तो T को 1 कर दो यह P कहा है ऐसे आपने कर T दुबारा मिला तो पहले 1 था भी 2 हो गया इस पकार आपने हर ब्लॉक पर एक काउंट स्टोर कर लिया और ब्लॉक के कैसे मैपिंग है वह आपको पदा है 01 से 1 B से 2 C से इस पकार इंग गाप है तो आको आपको सब सारे characters का count है कि A कितनी बार था B कितनी बार था C कितनी बार था D कितनी बार था यह count आपको आपके बास आ गया तेक है अब हमारे पास एक ऐसा array पड़ा हुआ है जो हमें बता रहा है कि A, B, C, D से लेके ZZ कौन सा कितनी बारा है ये एक बार है, ये दो बार है, ये तीन बार है या फिर ये भी दो बार है, या फिर ये जीरो बार है इस पकार अब क्या मैं इसमें से maximum number निकाल सकता हूँ बहुत सान है मैंने बोला कि यार, यहाँ पर एक variable है ये है हमारा F, और ये तीन बार आ रहा है मुझे पता लगए कि maximum है तो जैसे ही maximum number निकालता हूँ देखो यहाँ पर, जैसे ही maximum number निकालता हूँ मैं वही पर answer store कर लेता हूँ answer में क्या कर रहा हूँ, index store कर रहा हूँ तो मैंने क्या किया, यहाँ पर index में 5 लिखा हूँ मैंने 5 store कर लिया answer के अंदर और 5 store कर लिया, मुझे क्या पता कुछ पर नहीं है मुझे integer से अपने area बनाने, simple CTR इसमें A+, कर देखो यहाँ, यहाँ मेरा F निकाल गियागा ठीक है यह ऐसा करने की need नहीं है, मैं आपके समझाने के लिए करता हूँ अगर आप चाहो serious का ऐसे उठा के ऐसे लिख सकते हूँ ठीक है, code तब भी चल जाएगा कोई ऐसे दिक्कत नहीं आएगी ठीक है I'm expecting जिए आपका code समझे में आचको देखो भया complexity कितनी है, देखो पहला loop J कितनी बार चल रहा है, S के लिएम तक चल रहा है, जो की variable हो सकती है N of N हो गया, दूसर लूप हमेशा 26 बार चल रहा है, constant रहे गए, O of 1 हो गया तो हमारी time complexity के आगई, O of N अभी अभी आपको समझ में आ चुकी होकी, आगे भी हमारे पाद सब 5 questions और बचे हुए है उनको हम solve करेंगे, tension नहीं लेनी, अभी समझाके जाए भी आपको ऐसे खालियात नहीं भी जाए तो अब हमारे पास total कितने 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 total path कोश्चत और बचे हुए है अब एक चीज स्टार्ट करने पहला को समझाता हूँ या, एक चीज हमने skip करी अभी मैंने आपको बदाया था कि c in जो है वो अपना execution stop कर देता है कब, कब जब उसके पास या तो space आए space वाला character आए या फिर उसके टाब वाला character आए या उसके पास enter आपने मार दिया या new line character आजाए इन तीनों के हिस के अंदर भाई अगर मुझे space वाला चाहिए मतलब मानलो कोई line है जहां पर लिखा है कि my name is ghan और मुझे पूरा का पूरा चाहिए यार कि मैं कैसे रूंगा बताओ, मैंने बाद दोस्त बहुत असान है अगर आप इसको collector array के अंदर store कराना चाहते हैं तो आपको चीज का यूज करना पड़ेगा इसका हम बोलते है scene.get line scene.get line string का नावा को डालना पड़ेगा क्या नावा कि string का मैंने बुला str है उसकी length डानना पड़ेगा मैंने बूला कि इसकी length LEN इस पर कार आप input ले सकते हैं यह चीज मैं पहले डिसक्स कर सका हूँ तो scene.get line के पड़के आना यार मैं बता चुको अरड़ी homework में देखना और इतना आप custom delimiter अगर आपने लगाना हो तो आप कैसे लगा पाऊगए यह भी आपके home वगया Google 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 ज्यादा कुछ नहीं Google search लगानी custom delimiter कैसे लगाना है यह चीज़ें आपको थोड़ा बहुत देखनी है अब character area के अंदर जो हमने पढ़ा भी आर कि हम character area क्रेक्टर area क्रेट कर देते हैं char, ch, 10 इस प्रकार का इसके भी कुछ inbuilt functions हैं जो कि आपको भी बता देता हूँ मैंने बोला कि inbuilt functions पहले से present है उनका उप यूज़ करके बहुत साइच चीज़ कर सकते हो ज्यादा मुश्किल नहीं simple simple है मानलो मुझे length निकालनी है तो मैं क्या बोलूँगो यार यह length मैं store कर देता हूँ किसी variable के अंदर और मैंने बोला strlen और जो मेरे character रहे का नाम है मैंने बोला उसका नाम name है निकल की length ठीक है मैंने क्या बोला कि यार मुझे ना ए compare अगर करना है मुझे comparison करना दो string के पीच में एक s1 है एक s2 है एक s1 है और एक s2 है तो मैं यह strcmp इस प्रकार का function यूज कर सकता हूँ यह जो है not equal to 0 देगा जब equal नहीं होंगे else आपका equal होंगे समझ गे तो इसमें आप string comparison कर सकते हैं बहुत ही अराम से अगर आपको copy करना है अगर आपको copy करना है कोई string तो आपके लिखने वाले हो strcpy यहाँ पर आपकी पहली argument होगी destination वाली string दूसरी वाली होगी source string तो यहाँ इस string में सब इस string में copy करने वाले हो बहुत बढ़िया तो मैंने बोला यार इसके लिए मैंने तक बताया था मतलब अगर आपको eat income string के अंदर करने हो यह तो आपने character array में करें मैंने तक बताया था यार dot length वाला function से तू length निकाल ले मैंने तक बताया था cmp मैंने क्या दिखाया था कि यहाँ पर एक compare function है वह भी verify कर ले कापी क्या करना है कुछ नहीं करना है से एक simple लिख दढ़े s1 is equal to s2 इस पकार यह फिर s2 is equal to s1 जो भी करना चाहते copy हो जाएगा तो यह चीजे हैं कुछ जो आपको पता होनी चाहिए अब हम चलते हैं हमारे अगले question के तरफ जो कि आपको तोड़ा और ग्यान देगा आज concert थोड़ा से करा है जतना needed है और question जादे करा है ताकि थोड़ा practice जाता हो जाए क्योंकि बच्चे कहा रहे हमाया question तोड़ा जाता करा दो मैं आगा ठीक है चलो फिर करते हैं अगला question क्या कहता है अगला question कहता है कि आपको एक strr दियो ही है जिसके अंदर बहुत सारे words हैं को बहुत सारे words है आपको क्या करना है इसमें सारे के सारे spaces को हटा देना है सारे के सारे spaces को हटा देना है और at the rate 40 डाल देना है at the rate 40 डाल देना है यानि कि अगर ऐसा लिखा हुआ है कि my name is khan तो यह कैसा हो जाएगा output कैसा आएगा at the rate 40 डाल फिर name lick at the rate 40 डाल is lick at the rate 40 डाल तो यह यह मेरा output है इस परकार की चीज़ें आप करके देनी है बहुत बड़ी है function आपको दिया हुआ है आपको इस परकार चीज़ें कर रही है मैंने बहुत सान है अभी ज़स्ट आपने वाला question कहते है अभी ने वनिवने फाल्तु ग्रेकटर शटाए थे valid function क्रिए करेंगे मैंने बहुत आपको यह एक ट्रेंग पड़ी है temp जिसको मने शलाज कर दी है और मैंने बहुत रही एक लूप चलाओ जो हमारी इंपुट ट्रिंग पे आइटरेट करेगा ट्राइवर्स करेगा ठीक है यह समझ में आगी बढ़िया मैंने कहा बोला कि इफ इफ s of i is equal to is equal to space अगर वो space है तो कुछ करना है अगर वो space है तो मुझे at the rate 40 डालना था अपने answer आदे के अंदर तो मैंने कहा बोला कि temp के अंदर 3 से डालूँगा temp.pushback पहर इसी कर डालूँगा at the rate डालूँगा ठीक है और फिर कर डालूँगा 4 डालूँगा फिर कर डालूँगा 0 डालूँगा अगर वो space नहीं है तो जो भी है वो ही डाल दूँगा temp.pushback s of i बहुत बढ़िया, simple चल जा, एक बार शायद अपने को reload करना पड़ेगा मैंने बोला run उड़े भाई यह run करने गया और इसने हमें बोला कि भया कुछ गड़बड है हमने बोला क्या गड़बड है दोस्त उसने बोला कि नाम तो देख लिया करो मैंने बोला str है क्या आप चेक करना दोस्त उनने चलाया, चलाया, चलाया सब सही चल गया, मैंने बोला submit करो submit करा और उसने बोला कि आपका answer बोलो, बोलो, सही है तो इस पकार हमने यह वाला question भी कर लिए वह असान question था homework में क्या दूँ आपको अगर मैं आपको इस में homework में दूँ कि दोस्त हमेना नया यह जो है अलग से string नहीं बनानी इसी string में changes करो str वाली में changes करो मैं बोलता हूं कि आपको extra space लेने का allowed नहीं है जो भी आपको processing करनी है इसी string में करनी है तो वो आपको homework है करो नहीं होगा तो मैं बता दूँगा पहले से करो possible है कि ऐसे किया हुए जा सकता है नहीं किया जा सकता है यह सोचो बहले एक बार अगर हाँ तो कैसे in place solution चाहिए मुझे यह मैंने बोला कि मुझे open space में करकर दिखाओ अभी इसकी time complexity केतनी है ध्यान से देखो एक for loop चल रहा है आपका length तक तो आपकी time प्रिक्षटर क्या होगी of n n is equal to string के length और space complexity क्या है ध्यान से देखो तो आपने ही आप एक नया string create कर दिया temp नाम की इसके अंदर क्या होगा इसके अंदर same way आपकी string length के तो आपने space भी of n ले लिया time space दो नो of n ले लिया big of n n का string के length ठीक है समझ यह सिर्गम बहुत पढ़िया यह question बहुत सान था आगे चलते है अगला question कहता है remove all occurrences of a substring okay यह समझते हैं बाको अच्छा लग़ा question यह वाला दो string आपको दिये हुए है पहले s दूसरी पार्ट आपको नीचे दिये हुए operation करना है जब तक सारे पार्ट रिमूब नहीं हो जाते है find the left most occurrence of the substring part and remove it from s okay return s after removing all part of this a substring क्या होती है continuous sequence of characteristics in a string इसमझा आपको एक main string दिये हुए है यहां पर इस case में आपकी main string है आपको छोटा सा part दिया हुआ है जहां पर भी इस पूरी string के अंदर यह वाला part exist करता है उसे हटा दो समझाते हैं कैसे question लिखते है remove all occurrences of substrate तो हम यहां पर लिखते हैं एक बार input में क्या दिया हुआ है statement में दिया है B, A, B, C B, A, A, B, C और फिक्ट दबार B, C उसने क्या बोला part क्या है A, B, C ठीक है यह part है मैंने उसने मुझे बोला कि A, B, C हटाना दो मैंने बोला देख एक A, B, C मुझे यह मिल गया फिर एक यह मिल गया तो इसके बाद मेरा character क्या बन जाएगा मतलब मेरा character क्या बन जाएगा D फिर यह बला A फिर यह बला B फिर A फिर A फिर B, C फिर B, C तो अगला मैंने ढूटा अगला मुझे क्या मिल गया अगला मुझे यह मिल गया अब मेरा क्या बन गया D, A, B, A, B, C तो अगला क्या मिल गया मुझे आगे रिक और AB समील गया मिरा आन्सर गया D A B मैरा final answer होना चाहिए इस पकार हो दा है वर इसको रिमूब गया वर इसको रिमूब गया वर ईसको रिमूब गया यह मरा आन्सर आगए D A B समझ गया इस पकार से इस पे काम करना है एक पर इसे constraints पढ़ लेते हैं ताकि हम अप्रोट सोचने में असानी हो, ठीक है, चलो, बहुत बढ़िया, यह बोलता है, string की length जो है, वो 1000 है, और part की length जो है, यह है, तो string की length अगर 1000 है, और मुझे एक बार करना है, एक बार traverse कर लिया, तो start करते हैं, जो चीज हमने आपर discuss करी उसी को implement करने आले हैं, हम क्या बोलेंगे, while, जब तक तुमारी s not equal to zero हो जाए, size इसका, length, जब तक इसकी length not equal to zero है, तब तक, और साथ में, वो particular pattern या वो part present भी तो होना चाहिए, हमने बोल, s.find, क्या find करना है, part, और क्या होना चाहिए, less than s. s. length, क्या है, क्या हो रहा है, क्या find find क्या लगा रहा है, देख कुछ भी नहीं करना है, आपको बहुत सारी चीजे मिल जाएं, क्या क्या क्या, एस्टल में फंक्शन्स प्रेजेंटेज का आप यूज कर सकते हैं, तो आपको यहां पर find मिल जाएगा, यह रहा, find, उपर आप find का काम क्या है, क्या करता है वो, आपको चीज बतार गए, यह first occurrence निकालता है, question में क्या होँगा है, leftmost occurrence देड करना ना, सबसे पहले, बहुत यह find का use करना है, तो उपने find का use कर लिया, किस पकार use करना है, examples आपको दिये हूँ है, erase, erase कैसे करते है, examples आपको दिये होँ, एक आप पाट। मैंने बैपक ट्राइय करना ही को अरण करके क्या होगा? क्या होगा? प्रृंस और क्या होगा? क्योंकि आपने रतिर्न तो किसभी नहीं है आप ठ्राइय करो बढ़ञा ध्राइय हमने कॉत है क्या जब तक तक क्या बैक देफिनेट लिखनाए तो एक केसी हो सकते कि यार स्ट्रिंग पूरी खतम ही हो गई है स्ट्रिंग में कुछ बचा ही नहीं है स्ट्रिंग के लेंग जीरो हो चुकिए उसके इंदर तो तब भाहर निकल जा ना वालूप से यह नहीं कि तभी प्रसेशिंग कर जा रहो है करूं के अभी अगर मिल गया तो उसको अनड के डिलेट कर दी आपने की हैसीग अगर मिल गया था अपने कि न्यावन हें और नुट मुछ थे करते अफसмотр 2011 nahm इसको एक बार सम्मिट करके देखते हैं पर एक्जामपर टेस्ट के दुझा आते हैं सब पर हमने रन कोड़ किया एक्सेप्टेड हमने सब्मिट किया अच्छा है बहुत अच्छा है तो इस प्रकार हमने एस्टील के दिये गए फंक्शन का यूज़ करके अपने फोट को दो ही लाइन इमें लिप्टा भिया देखें तो आप चाहें तो आप एस डॉट फाइंड कैसे काम करता हैं इंटर्नली वह भी देख सकते हैं आप चाहें कैसे काम करता है इंटर्वल भी दीएग सकते हैं इंचिजों प्र काम कर सकते हैं फिए करना क्या होगा यहां पर जाओ पढ़ो यहां पर जाओ पढ़ो समघी तो इतना काम के अंदर permutation of s1 exist करती है तो नहीं तो false return कर देना इन अधर वर्ड रिटर्न ट्रू अफ ठीक है अगर s1 की permutation is a substring of s2 बहुत बढ़िया तो जो s1 है ना उसकी कोई भी type की permutation अगर s2 के अंदर exist करती है as a substring तो भाई या true return करो नहीं तो false return करो समझ में आई बात example दिखाते है example में देखो s2 है e i d b a triple o और s1 है a b तो a b की permutation क्या क्यों हो सकती है एक तो a b और एक तो b है अब मुझे चाह करना के अन में से पर true page है नहीं काटनस होना पड़ेगा इसको यह particular pattern जो हमने दी लिखा है b a a b दोन में कुझी present होगा तब ही हम बोलेंगे जैसे इस case में देखा है तो a यहाँ पे है और b यहाँ पे है अलग अलग से आपर तो यहाँ पर false आ गया हमें इसको solve करना है चारो सोचते हैं इसको किस परकार किया जा सकता है चारो अगर मैं यह बोलू कि सबसे पहले मैं क्या करूँ सबसे पहले मैं क्या करूँ सबसे पहले मैं एस वन जो string है ना उसमें character का count store करा लो करेक्टर का काउंट स्टोर करा लो याद है अभी हमने थ्रुन दर पर एक कोशिन किया था int ar 26 कर गए यहाँ पर काउंट स्टोर करा रहेंगे मैपिंग करेंगे इंडेक्षिस के साथ हो जाएगा फिर मैं क्या करूँगा फिर मैं S2 के अंदर जाऊंगा और उसमें traverse करूँगा traverse कैसे करोगा दोस्त एक window बनाके वो window की slice की होगी वो S1 की length की size की होगी यानि जितना बड़ा S1 है जैसे इस case में S1 2 था तो मैं 2 की window में traverse करूँगा अगर आपका यह था EIDBA00 और S1 था AB इसका siz कितना है मतलब length कीतना 2-2 का window बनाओगे पहले आपने क्या किया पहले आपने यह वाला चेक went क्या यह permutation आपने चेक किया और से पहले नहीं है यार फिर आप आगे क्या यह है नहीं यार यार ये बिनिया क्या यह है अरे यह ही तो है YesThis इस परकार एक window की form में travel करूँगा और दन है तो मैंने गया कि इस पर मैं अपना count store करा लिए इस वन का इस में कितने कितने character present है मैं क्यों कर रहा हूँ इस count store ताकि मैं इसको बहाँ में compare भी use कर पाऊँ इस window में तो मैं इस window comparison भी तो करूँगा दोस्त इसका मैं comparison करूँगा हमारे AR26 का use करके और तब मुझे पता रगे true है false answer कैसे भी यह समझके देखते हैं मुझे पता कि यहाँ पर A जो है एक बार है और B जो है वो एक बार है अब मैंने क्या किया मैं पहले इस window में गया क्या समझ मैं कि E1 और I1 और B तो है यह नहीं नहीं window पर का रहा है फिर जब मैं यह वाली window में गया तो मैंने क्या किया यह वाले character को 0 कर दिया यह वाले character को 1 से minus कर दिया तो यह गया 0 और जो यह नए character उठाए उसको 1 से plus कर दिया तो वह गया 1 तो अब आपका इस प्रकार जिस element को छोड़ दिया है उसके count को माइनिस कर दो और जिस element को पकड़ लिया है उसके count को बढ़ा दो और फिर compare कर लो compare कर लो तो constant time का है 26 character है आपके पास constant है वो तो बहुत असान चीज़ है बहुत असान question है पर interesting है करें के मज़ आएगा अभी आपको आदा समझ में लोगी क्योंकि मैं इंप्लिमेंट ने किया भी अच्छी से पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा सबसे पहले हमने वोला character count store करा लो हमने कर लो एक array बना हो जाए अच्पहल तो यार int count 26 इसमें सारे character के लिए मैं store करने वाला हूँ स्टार्टिंग में सब 0 है अब मैंने बोला traverse कर लें दोस्त int i is equal to 0 से i less than कहां पर s1 dot length इस case में क्या करो count of क्या करना है count of क्या करना है s1 of i अच्थ थोड़ा असान करते हैं आपके लिए hint index is equal to s1 of i minus of a इस प्रकार और फिर मैं इसको index कर लेता हूँ और मैं इसको increment कर लेता हूँ बहुत बढ़िया तो यहां मेरे count है आप हमाने कर लिया character count area आपने बना लिया यह वाला बहुत बढ़िया यह तयार है आपके पास s1 string के लिए ठीक है अब मुझे विंडो जलानी है उस विंडो को size क्या होगा मैं आपको बताया s1 की length के equal चालो अब मैं एक विंडो जलाता हूँ now traverse s2 string in window of size s1 length and compare ठीक है इतना करना है तो आपने सबसे पहले पहली विंडो चलाई कैसे चलाएंगे एक बास संब्सक्राइब रहते हैं int i is equal to 0 ठीक है और हमने क्या बोला window का size के मान लेते हैं ऐसे लिख रहते है window window size is equal to क्या है s1.length SM.length आपने क्या बोला while i less than k i less than window size या पहली विंडो के लिए चला रहे हो सब्सक्राइब running for worst window आपने पहली विंडो ले चलाया और पहली विंडो के लिए देखते है क्या होता है आपने पहली विंडो के लिए चलाया इस case में आप क्या करोगे आपने माल लोग एक और count प्रेपेर लिए आपर count2 माल लेते हैं इसको count1 माल लेते हैं तो इसमें आपने क्या क्या count of 2k बाद बढ़िया बाद बढ़िया बाद बढ़िया थेक है समझ रहे हैं समझ रहे हैं मैंने हां मैं इंडेक्स निगा लिह है इंडेक्स इगूलसर क्या होगा डिदेक्स किआ होगा इंडेक्स holy प्योद्दिप् के नियुक् silly आपका s2 of लिए-a बहुत बढ़िया फिर मैं चला दी इस प्रकार देख है पहली विंडू मैं चला दिया अब मैंने क्या किया अब मैंने उसे एक बाद चेक कर लिया चेक इकुल इसमें किसको इकुल चेक करना है count 1 को और count 2 को ठीक है if अगर यह true आ जाएगा तो return अगर यह true आ गया तो simple भाईया answer वेल तो one true वेल तो नहीं तो आगे के लिए process करो आगे window process करो पहाद प्रड़िया counting को लोड़ा method इक पर लिख लेते हैं उपर ठीक है हमने बुला 4 int i is equal to 0 i less than 26 i plus plus if अगर कोई भी counter लगो a of i is not equal to b of i 2 return 0 कर दे तो return 1 कर दे तो अगर यह दोनों array यह आपस में equal नहीं है तो यह false आगा नहीं तो true आगा बहुत बढ़िया आगे की window process करते हैं अभी आपका count i जो है वहीं पर ही होगा हमने क्या बोला while i less than किसके less than किसके less than s2.length तब तक लूप चलाओ और आप क्या करोगे सबसे पहले जब यह वाला case होगा तो समझते हैं एक बार क्या हुआ होगा अब आप एक नए element add करने वाले हो अपने count वाले क्यारे में और जो पुराना वाले element उसको हटाने वाले हो मान लेते हैं कि आपका k जो है वो 2 है आप 4 index पे हो चलो इसको इसको ऐसे देखते हैं इस index एकर हम बात करें तो यह है जीरो यह है 1 यह है 2 अभी आप यहां पर आ गगए इस डी को मानिस करेंगे ए से जो भी नंबर में श्टोर होगा उसको हम गया करेंगे एर और और यह कौन सा होगा ध्यान समझते हैं जो भी current index है उसके पीछे जाना है कितनी बार दो बार जो की k है तो i-k समझे समझे बया तो i-k वाला करेक्टर निकाल लेंगे पहले इसे करके यह फिर ऐसे करके पर उसको सेम वही प्रोसेस रिपीट कर देंगे माईनस कर देंगे एक के साथ और फिर वह वाली वैल्यू जो है जो भी end में श्टोर करी उसको माईनस कर देंगे कैसे करेंगे समझाता हूं आपको यहां पर बहुत बढ़िया समझ मादेगा वि एलिमेंट क्या है लिए देता हूं लिए और नू क्या बना छाए अधियान से देखते हैं क्या बनेगा हो एल्च टू का आई थन एलिमेंट है वह बएब बहुत बढ़िया marli ने बहुत क्या कर दिया and क्योंकि न्या विंडो के उन्दर न ने आया वगा तो इसको आ पने क्योंकर दिया बटा रिया जो निकला है व limbs से बाहर जैसे इस case में इस case में ये avail besar में रिया there तो इसको आपने इ indicative कर दिया बाट ये बाट old character क्या है मेरे पास s2 of i-k k क्या है k क्या है k तो कुछ हाई नी window size मतलब ठीक है और फिर आपने क्या बोला index is equal to old character minus index निकल लिया फिर आपने count 2 में यह वाला index जो है वह यह minus minus करा दिया बहुत बढ़िया इस परकार आपने यह वाला इस ओवाई कर लिया जम तक आ उसके काम है बहुत बढ़िया ver distint आपने इतना परक र लिया अब आपने बस एक बड़ कर ले ना है यह वाले चीज को कि हमेशा एक बड़ चेक कर लेना है कि यार क्याbei पता tutte कंशेख नहीं ओगए और आप बहार आ गए अभी पर कुछ नहीं कर पाए तो वही या इक्वल होगी नहीं सकते हैं रन करके देखो एक बार टीरी मार गए तो हमारा कोई लूप है यह देखो आई जो है इसको हमने इंक्रिमेंट करना भूल गए आई प्लस प्लस अब चलाओ एक्सेपट होगया एक बार सारे टेस्कें चला लेते हैं अ ठाल करते हैं चल गए एक बार देखलें तो कुछ फुच फसात हो नहीं है लूप सिर्फ पर सिर्फ बन दे रखियो मैं ने बोला कि सिर्फ बन दे रखियो कि जलो रोज बहुत दीरह चल रहा है आज मैंने बहुत सब्सक्राइब करते हैं दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा सब्सक्राइब कहीं पर हमने गलती कर दी है बहुत बहुंकर लेवल की चलो देखते हैं इंडेक्स निकाला s2 of i running for first window s2 of i minus a चीक है और इसका आपने माइनस करा a के साथ इंडेक्स निकल गया इस प्रकार s2 of i ठीक है i0 से स्टार्ट किया था हमने अलएजर window size i++ कर दिया बहुत बढ़ी है कोशन समझते हैं कुछ गलती करी है हमें नहीं पता ठीक है summation में गए a b और a में कुछ गर बढ़ा रही है यानि वो बढ़ा है यानि वो बढ़ा है ठीक है तो हमने गलती क्या करी है हमने इस window में जाने का ट्राई किया है बड़ा हमने एक बार भी यह चेक नहीं करी किने condition कि भाई तुम string से बाहर तो नहीं हो जाओगे यह वाली condition भी चेक करनी पड़ेगी हम यह भी चेक करना है क्यार यह तो नहीं कि हम string से भाहर चले जाए इस window को चेक करता है तो आपकी second string के lens से आगे नहीं कर लगी submit करें एक बार बहुत बड़ी है तो आप नहीं समझ लिए थिक है 97.35 solution से बैटर है तो speed wise we are sorted logic समझते हैं कि logic क्या था इस चीज़ का समझते हैं तो बार एक बार क्या हुआ हुआ हमने क्या किया हमने सबसे पहले count array prepare कर लिया किसका string s1 का मैं चेक करना नहीं है तो हमाड़ागे ऎसके अंदर पर हमने क्या किया जो second string है जिसके उपर मैं चेक करना हμά है कि क्या s1 exists करती है acabar हम उसमें गए उसकी पहली window में हमने चेक किया के count kare रही क्या नहीं कर लिया हुआ हो उसके हमने इक वाल नहीं मिला, डोनोंगा रहे तो आपने क्या किया, आगे वाली window पर चलागे, आगे वाली window पर कैसे जाओगे, पीछे वाला, जो window का सबसे leftmost collector है, यहां पर देखते हैं एक बार, जो window का सबसे leftmost collector है, उसको रचाएंगे, और जो window का नया वालだ character इसको add रहेंगे, पह अभी कोल हुआ गया अभी कोल हुआ इस पकार आप चेक करते जा रहे हैं वह यह complexity क्या है इस solution की देख लेते हैं यहाँ पर o of s1 की length अगर मैं s1 की length हो m मानो तो यह off m हो गया तो यहां तक फिर मैं आगे जाओं यहां पर तो यह क्या है यह विंडो साइज है और विंडो साइज क्या है विंडो साइज फिर दूबर आपकी o of m निकलेगी ठीक है यह भी off m है तो off m plus off m off m ही चल रहा है भी तक complexity फिर मैं यहां तक आ गया यह कहां तक चल रहा है यह s2 की length तक चल रहा है जो की क्या है n अमान लेते हैं of n तो आपका क्या है of m plus of n आपकी complexity चल रहा है और इस प्रकार आपका solution आपने निकाल लिया विज़े space complexity क्या है जिआन से देखो एक space यहां पे लिया है 26 का fixed है यानि constant space है एक space यहां पे लिया है यहनि यहनि स्पेस क्रमलेक्षटी और वान अगई एक्स्टर स्पेस और गुछ उसके हैं पाँ प्रपार अंधिक मैं यह क्या सकता हूं कि इस परकार कोशन आपका अपका आउनलाइन टेस्ट में आसे थे अगले कोशन इतर बढ़ते हैं अगला कोशन क्या है अगला कोशन क्या है remove all adjacent duplicate in a string ठीक है क्या कहता है कोशन यह चलते हैं लिखते हैं इसे बारे में क्या चीज़ है यह remove adjacent duplicates चालो यहां पर बी और भी same character है समझते हैं आपको मैं दिखाता हूँ इन्पुट में आपको क्या दिया हुआ है a b b a c a उसने बोला है जहां भी duplicate character दिखे रिमूव कर दो तो मुझे क्या दिखा रहा सबसे पहले मुझे क्या दिखा है कि भाई यह देखो duplicate मैं इनको remove कर दिया अब मेरी string क्या बन गई ए यह तो हट जाएगा a c a इसना बाद हट जाएगा अब मुझे का दिखा है भाई फिर्शे को प्लिकेट आगा a y फिर सेम आगया अब क्या answer हो गया a y अरे दोस्वी तो answer है इस परकार game केल नहीं है ठीक है इस परकार की game हमें यहां पर खेल रही है s की लेंट जी है वो 10 की पावर 5 तक रिष्ट कर सकती है ठीक है तो यह आपको थोड़ावा समझ मैं कोशन क्या कह रहा है और अभी तक हमने सारे कोशन solve कर दी है अपको बता दी solve करने के लिए तो यह कोशन बिल्कुल scratch से आपको ही solve करना है easy level कोशन है उपर easy लिखा हुआ तो यह आपके लिए as a homework जा रहा है इसको आपको खुद solve करना है नहीं होगा तो हम करवा देंगी नहीं तो डिस्कूर जिंदावाद ठीक है यह वाला कोशन आपको खुद करना है अब पढ़ते हैं हमारे अगले कोशन की तरफ तो एक दिक्कत हुए है इसके आगे का सारा का सारा पाट वीडियो वाला में शूट कर चुका हूँ बट मेरे laptop recording नहीं हो पाई तो यहां पर मैंने आपको बोला था कि यार कुछ भी नहीं करना है चीज़े बहुत सिंपल आपको लॉजिक समझ में आ रहा है इस परकार कुछ कुछ चीज़ें करने हैं हमने एक पीछिए कोशन इस टाइप कर सेम करा था इतना दर कोशन आपको करा है तो यह वाला कोशन करने कोशन इस बहुत ज़्यादा पूछ आता है इसी मज़ा कुछा जाता है कुछ आउनलाइन टेस्त में इस ट्रेंग करते हैं इसको निए कर दिया इसको दुबहरा करते हैं तो प्रहिचं किया कहता है string compression string compression हमें करना है अगर आप जहां से question पढ़ेंगे तो आपको क्या समझ में आएगा पढ़ना पहले question एक बार कि आपको input मेंने कुछ-कुछ दिया हुआ input में दिया है इस परकार a, a, b, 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 c, c, c इस परकार दिया हुआ ठीक है आपको output में क्या दिना है a कितनी बार है a, 2, 2 बार है तो a, 2 b कितनी बार है 1, 2, 3 c, 3, 2, 3 दोस्ती आपका output है यह आपका output दिना है समझ मागी चीज हमें बस character बताना है और वो कितनी बार है वो बताना है exception क्या है exception यह दिया हुआ है कि अगर count 1 है, अगर कोई भी character एक बार है, तो सिर्फ वो character लिख देना, count के निए रिट नहीं है, क्या भाई है, कैसे समझे आई, कोई बात में समझाते हैं, यारि कि अगर input इस प्रकार है, मालो कि A, A, B, A की बार है, C, C, और D, D, दो बार, A कितनी बार है, A, दो बार है, B, क बार है, तो जब एक बार होगा तो लिखने के निए नहीं है, simple B, लिख दो बस, C, कितनी बार है, दो बार है, C, दो बार, D, कितनी बार है, दो बार, D, दो बार, तो आपका ये जो है, या answer हो गया, ये वाली सीज़के हैं, तो इस पकार हमें अपना question solve करना है, और चीज से B, एक बार आया था ने, B से फ़ल एक्जामपर को यहां पर, B सिर्फ एक ही बार आया था, तो हमने B को simple लिख दिया, कोई एक ही बार आया है, अगर count 1 है, तो simple उसको लिख दो, अगर count 1 से ज़्यादा है, else वाला case, है ना, तो आप क्या करोगे, उसको character को count के साथ लिख दो else, अगर double digit है, या फिर मतलब जादा बड़ा हो गया है, तो उसकेस उसको single digit में convert करो, फिर copy कर लो, इस पकार के हमने लिख दम बनाई थी, दुबार समझते है, अगर count 1 है, तो simple है, उस character को डाल दो answer के अंदर, नहीं तो, यानि count आपका ज़्यादा है उन से, तो आप क्या को लोगे, कि simple पहले character डाल दो, यह तो डाली दो, तो इसको count नहीं है, वो single digit है, या फिर वो नहीं है, less than 10 है, या नहीं, ठीक है, else वाला case, अगर less than 10 है, तो simple chip का दो, डाल दो कोई दिकत नहीं है, अगर नहीं है, तो उसको बहुत है, single digit में convert करो पहले, महान लोगे तो single digit म 1,2 और उसके बाद उसको answer में डाल दो, इस प्रकार की चीज़ा है, और off-over, आपको समझ में है, गिंती करनी है, गिंती करकर लिखते हैं, बास, 1 है तो नहीं लिखूँगा, simple चीज़ा, इतनी वाला को समझ में आगी, यह दिहान रखेंगे, जैसे a, b, 12 आया है, तो इसको solve करने का try करते हैं, दोस्त, यह मैं कर चुगा हूँ, तो चलो, कोई नहीं, int i is equal to 0, एक हमने यह pointer बनाया, एक हमना variable बनाया, जो कि दर्शार आए, आपकी character array की starting को, ठीक है, फिर मैंने एक answer index बनाया, 0, answer index क्या है, इसमें क्या बोला आपको, एक बहुत important चीज़, कि जो भी अलग से space मत लेना, जो आपने अलग से answer निकाला ना, इस answer को इसी के अंदर ही populate करना, जो input में आपको vector दिया है, इसी के अंदर ही populate करना, अलग से कोई vector है, अलग से question, अलग से कोई answer मत लेना, तो उसलिए, हमने यह answer index ले कि जो भी valid point होगा, जो भी valid answer होगा, valid element होगा, valid character होगा, उसको मैं answer index पर डालूगा, और increment करता रहूगा, जैसे हमने पीछे valid वाले question में देखा था, right, हमें compress वाल जो function है, output में क्या देगा, यह देगा हमें, कि जो हमारा output में निकाला है, इसका size क्या है, वो size हमें return करना है, तो कोई धंग से पढ़ना, मैं आपको धंग से इसको solve करना है, वीडियो देखने है, दो बार समझाता हूँ, आपने इसको solve करना है इस प्रकार, और जो यह answer आने वाला है, इसको आप इस ही array में डालेंगे, और जो इस answer का size है, इस vector का, वो आपको इसके method के function के output में देना है, यह तना आपने कर दिया, आपने बोला कि while, जब तक i less than, इसको थोड़ा अच्छा कर लेते हैं, मैंने इसको मालो कि number है, int n में डाल दिया, इसको cares.size को, तो जब तक while i less than n है, तो कुछ मत करो, आप जाओ, उसका अगला element उठालो, उसका अगला element क्या है, i plus 1, जे में store कर लिए आपने, आप इसलिए क्या करना है, हर character क compare करना है, अगर same है, तो plus plus count करते जाओगे, count को बढ़ाते जाओगे, अगर different है, तो रुख जाओगे, रुखने के बाद क्या करोगे, उसको डालोगे पहले, character को answer के अंदर, फिर उसको count देओगे, single digit है, double digit है, उससाफ से डालोगे, तो हम पहले क्या करते हैं, compare करा लेते ह और क्या करो, ये को आगर बढ़ाते रहो, इस परकार, तो आपने ये वाला काम कर लिया, अब आप इस लूप से जब भार आओगे, यहां कब आओगे, दो ही cases में आओगे हैं यहां पर, या तो vector पूरा traverse कर दिया, या फिर क्या हुआ होगा, new या different character encounter किया है, मान लोग पहले a था, आपको b मिलते ही बाहरा आगे, आपके रुख जाओ, पहले a वाले answer store कर लिता हूँ, फिर b की बात करेंगे, अच्छा जो, ठीक है, आपने क्या कि पहले मैं अपना जो character मेरा है ना, उसको store कर लिता हूँ, कैसे करोगे, cares of answer index++, इसमें क्या करोगे, cares of i, यह आपने store कर लिया, इसको मैं क्या बोलूँगा, कि old character store कर लो, यह कर दिया आप, फिर आपने इसका count निका लिए, बार count बिता store कर लूँ, आपने count निकाला, count कर से निकलेगा, j-i, आपका first most occurrence है, और j पर आपका नया वाला element हो सकता है, नया वाला character हो सकता है, या फिर आपके vector कर last index हो सकता है, मतलब, vector कर last index है, मतलब, basically आप vector से बाहर निकल गए, तो j-i, मैंने सही करेंगे, आपका count निकल जाएगा, अब count के उपर condition थी, कि count जो है, वो greater than 1 होगा, तो ही आप दालना, यह condition है, अगर count greater than 1 होगा, त स्ट्रिंग में डाल लेता हूं, मैंने को बले, string cnt is equals to two string count, तो मैंने count को string में convert कर लिया, यह क्यों कर रहा, देखो, इसलिका रहा, मैंने एक for loop चलाया, char ch belongs to cnt, तो देखो, इस परकार मैंने बड़े ही प्यार से, बड़े ही प्यार से, बड़े चला की बड़े तरीकी से, एक integer में से, count एक integer था, उसमें, उसमें से character निकाल लिये, बहुत प्यारा solution है, बहुत हिप्चला की से हमने कर दिया, और इसको हमने डाल दिया, अपने index, answer के अंदर, cares of answer index, plus plus, इसके अंदर answer आगे cs, इस परकार आपने डाल दिया, किसको पता बन लेगा, तो ये पूरा logic किसलिए है, converting, counting into, single digit, and saving, इतना आपने कर लिया, अब क्या करना है, तो मेरा पहले character के लिए काम सार हो गया, हमने क्या करते हैं, पहले character सेव करा लिया, मतलब कि, उस particular current character के लिए, आपने उसको यहाँ save भी करा लिया, old character को, और आपने उसको count भी save कर वा लिया, यहाँ पर count भी save होगा, दोनों काम होगा, अब मैं अगले character पर जा सकता हूँ, अगला character कहाँ बैटा है, मैं आपको बोला था कि आप यहाँ से बारत भी आओगे, जो आपको अगला character मिलगा होगा, हम लिखाने मैं different character मिलगा होगा, अगला character पर बैटा है, तो मैंने बोला स्टोरी कर रहा था तो answer index के अंदर, तो हम पहले से store कर रहे थे, इसमें कौन से दिक्कत है, code होगया, मैं बहुत ठीक है, गबन नी करने चाहिए, इंसान को run करके देख लो, एक बार, यह बार उन run करके देख लिया, हमने एक बार सारे dash case ले लिए, और उस पर run करके देख इसमेट कर दिया, और यह हमारा 100% solution से better आ गया, बहुत बढ़िया, यह तो पिछली बार से भी जाद अचा solution हो गया, पिछली बार के लिए अच्छा है, एक और optimized solution आपको समझ में आ गया, तो इस पगएर हमने इस question हो स्वाल कर दिया, और आपको समझ में आ गया, तो इस पकका आ गया, वो बहुत जी समोध एक इसलेशन गई है, बहुत आशा कर रहा हूं कि आपको समझ में आ गया, फिर भी एक वार दृबार समझा जा जा जेते हैं, इंटा इस इकलो इस पर दालनो इस चीज को, उसके लिए मैंने आपको स्वाल रखा हुआ, नहीं लगा गा फिर गाल, आपको सिंपल यहां पर N की जागे लिए, रिख सकता है, उससे आंथे सल जाए लाँ जाएँ, मुझे अगले वाले और क्रेक्र निसे अगले ये कंपैर ग्ली अशे मिलता जा रहा है, अब जब तक मेरा सेम क्रेक्र मुझे मिलता जा रहा है, वह बसको मेरा सीम क अपने कर दोब जलते हैं यहां पर अपने और अपने कोश्चन कर लिए आपको मज़ा आ गया एक्सक्पक्ट कर रहा हूं कि आपको समझना जा आपको आपको समझ में आगए होगा बहुत मज़ा भी कोशन भी है इंपॉरन कोशन है इसा क्वाइब बहुत कुशन हमने आपको इंपॉर्टन कोशन हमने अब इस पूछलेते हैं इंटर्वियू में एजदे में पूछ लेते हैं एक पूछ लेते हैं हमने बोला था कि कॉछेन से करना बना है कोशन करना है अंडर बेड़ बनाया है कोई एक्ट्रा स्पेस नहीं लिया और टाइमक्शिटी तेहां से तक एक ही आई लूप है अंदर तो बस traverse कर रहे हैं जहां से कर logic देखो है तो आपको समझ गया है कि हमने बस इस पूरे vector को traverse किया है तो अगर मैं complexity के बात है तो big of n आ जाएगी n किया है इस vector का size time complexity of n space complexity of 1 देख है दोने चीज़ आपको समझ में आचुकी होगी और यह बहुंगा कि एक बार इसके discussion form देख लेना एक बार इसका editorial भी देख लेना एक बार इसका editorial भी देख लेना एक बार इसका तो वहां से आपको और अच्छा से solution भी शायद मिल सकते हैं और मेरे साब से यह बहुत से solution है क्योंकि हमने 100% बीट कर लिया तो इससे solution तो नहीं मिलेगा और और अलगलग प्रोचीज आपको मिल सकते हैं तो तो कमेंटे से बतागे जाना भाईया बहुत मज़ा आ रहा है बिकुर मज़ा नहीं आ रहा है हर चीज या फिर दो गंटे इतने नट तक मैं देख रहा था भाईया मैंने पूरी वीडियो देखी है और मोटिवेशन मिल जाएगी यह वारी वीडियो बहुत लंबी होगी है रात के सब एक साथ इसे बज़िये सूट करते करते तो शुड़ो में इतना ही मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई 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 टाटा सीया